हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community के YouTube Channel में स्वागत करती हूँ। अब तक आपने मुझे हिंदी और छत्तीसगढ़ी भाषा को पढ़ाते हुए देखा है। आपके बहुत अच्छे कमेंट्स भी आए थे, आपको समझ में आ रहा है। जब आपने मुझे ये कहा तो मुझे एक खुशी मिली कि चलो मेरा पढ़ाया हुआ बच्चों के समझ में तो आ रहा है। उद्देश्य जो हमारे थे सहायक संपरीक्षक के लिए, जिस तरह आप लोगों ने कहा था कि हिंदी की कक्षाओं को पहले अगर चला दिया जाए तो क्यों ना हम उसका फ़ायदा लें, तो हमने आपके आग्रह पर सहायक संपरीक्षक के लिए हिंदी की कक्षा को आगे रखा। ठीक है, बात रही छत्तीसगढ़ी की। छत्तीसगढ़ी पूछा तो नहीं गया है, लेकिन जब आप लैंग्वेज पढ़ रहे थे तो हमने ये सोचा कि क्यों ना एक साथ हिंदी के साथ साथ छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज को भी करवा दिया जाए, ताकि दोनों की सिमिलैरिटीज़ को समझते हुए आप ग्रामेटिकल पोर्शन को स्ट्रॉन्ग बना सके। ठीक है, उसी समय कुछ बच्चों ने ये कहा था कि 19 तारीख की जो परीक्षा हुई थी उसके प्रश्नों को हल करवा दीजिए। कुछ बच्चों ने कहा था कि सहायक संपरीक्षक में जो प्रश्न पूछे गए थे उनके प्रश्नों को हल करवा दीजिए। ठीक है, लेकिन जिस तरह से शेड्यूल चल रहे थे उस समय वो संभव नहीं था। लेकिन आज आपके सामने जो सहायक संपरीक्षक में 101 से लेकर 200 तक, यानी कि 100 क्वेश्चन जो हिंदी से पूछे गए थे उसका आंसर को समझाने के लिए मैं यहाँ पर उपस्थित हूँ। दूसरी बात, आपने ये पाया होगा कि किसी भी टॉपिक को पढ़ाते समय, जैसे मैंने आपसे कहा था कि इससे इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, कोई भी टॉपिक यहाँ पर बेफिजूल का पढ़ाया नहीं जा रहा है। यानी आप समझ सकते हैं कि हिंदी भाषा कहने मात्र से वह एक सीमा में बंधता नहीं है, उसके तमाम क्षेत्र होते हैं। तभी तो आपको शब्द विचार से तत्सम तद्भव देशज विदेशज पूछा था, यहाँ तक कि पर्यायवाची, अनेकार्थी, समुच्चारित और विलोम शब्द पूछे थे। ठीक है, वाक्यांशों का एक शब्द पूछा, संधि समास पूछे, मुहावरा, लोकोक्ति, उपसर्ग, प्रत्यय पूछा, यहाँ तक कि वाक्य शुद्धिकरण, वर्तनी शुद्धिकरण के साथ में विराम चिन्ह के बारे में भी पूछा था। ठीक है, तो कोई भी चीज़ मैंने आपको बेवजह ही कक्षा को लंबा करने के लिए पढ़ाया हो ऐसा नहीं था। ठीक है, तो समय को गंवारेंगे नहीं, यहाँ से हम प्रश्न को हल करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो बोर्ड पर आपको एक क्वेश्चन दिखेगा, कहीं आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूं, इसमें आंसर पर टिक भी है। इसका मतलब ये नहीं है कि यह मेरे द्वारा लगाया गया आंसर है, परीक्षा तो मैंने नहीं दी थी। ठीक है, आप सभी को पता है कि ये किसी बच्चे का प्रश्न पत्र है जिसका स्क्रीनशॉट लेकर मैं इसे समझाने का कोशिश करूंगी। ठीक है, तो इस पर जो उत्तर पर निशान लगा है, हो सकता है उस बच्चे का उत्तर भी वही हो जो मैं बताना चाहती हूँ, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप अपने क्वेश्चन पेपर को सामने रखिए और मैं जो समझा रही हूँ, क्योंकि ये आंसर है तो क्यों है और अगर आंसर नहीं है तो क्यों नहीं है, दोनों तथ्यों को यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो अपने क्वेश्चन पेपर सामने लेकर बैठ जाइए और उस पर आप जैसा मैं बताती हूँ वैसा समझते हुए वहाँ पर निशान लगाइएगा, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न क्या पूछता है? सबसे पहला प्रश्न पूछता है कि कौन सा शब्द सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन नंबर ए है वाग्देवी, ऑप्शन नंबर बी है भारती, ऑप्शन नंबर सी है महाश्वेता और ऑप्शन नंबर डी है श्रीदेवी। जब आप सरस्वती का पर्यायवाची याद करते हैं, जैसा कि मैंने बताया था, तो शब्द के साथ उसे वाक्य में प्रयोग करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि वाग देवी, वाग का मतलब होता है बोलना, जो वीणा प्रदान करती, जो वाणी प्रदान करती है उस देवी को सरस्वती कहा जाता है, ठीक है। दूसरा जो भारती है, मतलब कि एक प्रभाव दिया है उनको भावे भारती का। इसी प्रकार महाश्वेता जो श्वेत वस्त्र धारण करती हैं, तो देखा जाए तो option number A B C तीनों सरस्वती के पर्यायवाची हैं, लेकिन श्री देवी हम कहते हैं किसको? महालक्ष्मी को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर, श्री देवी माँ सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 101 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन कहता है आपका आ, सेकंड क्वेश्चन, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है कि तम का विलोमार्थक शब्द है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या पूछा है, तम, तम का मतलब है अंधकार, ठीक है। तम का मतलब है अंधकार। इसका विलोमार्थक यानी कि अपोजिट वर्ड, या तो हम एंटोनिम्स बोल सकते हैं या तो विलोम, विरुद्धार्थी, उल्टे अर्थ वाले या विपरीतार्थक शब्द, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है अंधकार, बी है तिमिस्त्र, सी है तिमिर और डी है आपका आलोक, ठीक है। तो अंधेरा का पर्यायवाची देखा जाए तो अंधकार को, तम को अंधकार भी कहते हैं, तिमिस्त्र भी कहते हैं, तिमिर भी कहते हैं, लेकिन आलोक का मतलब होता है प्रकाश, ठीक है। तो इसका भी आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आलोक। अब आप कहेंगे कि आलोक कैसे होगा, तो ध्यान रखिएगा, जब मैंने विलोम शब्द बताया था तब ही मैंने आपको कहा था कि जिस तरह का प्रश्न पूछा जावे वैसा उसका आंसर उत्तर दिया जाता है। जैसे कि प्रकाश है तो अंधकार, अंधेरा है तो उजाला। अब यहाँ तम कह रहा है तो आलोक होगा, क्योंकि तम तत्सम शब्द है, आलोक भी तत्सम शब्द है। क्लियर, ठीक है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 103 में। अब 103 क्या पूछता है, 103 कहता है अनेकार्थी शब्द जलज के अर्थ को निम्नांकित में से कौन सा शब्द व्यक्त नहीं करता। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है कमल, ऑप्शन नंबर बी है शंख, ऑप्शन नंबर सी है सेवार और ऑप्शन नंबर डी है जाल। ठीक है, तो अनेकार्थी का मतलब क्या है? एक ऐसा शब्द जिसका कि नाम तो एक हो परंतु प्रसंग के अनुसार उसके अलग-अलग प्रकार के अर्थ निकले, अनेक अर्थ प्रस्तुत करने वाला शब्द अनेकार्थी होता है। One word with different type of meaning that called अनेकार्थी शब्द। तो जल में जन्म लेने वाला जलज होता है, जल में जन्म लेने वाला को कहते हैं जलज। तो कमल भी तो जल में जन्म लेता है, शंख भी होता है, सेवार यानी जो कै-, जो आपके शैवाल होते हैं वो भी जल में जन्म लेते हैं, पर जाल जो है जल में जन्म नहीं लेता, इसलिए इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो है हमारे लिए जाल। क्लियर हो गई चीजें? ठीक है, अब हम आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में, और नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या है? 104, क्वेश्चन नंबर 104 ये क्या कहता है? कौन सा शब्द अंतर्ध्यान, क्वेश्चन नंबर 4 कहता है कौन सा शब्द अंतर्धान का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, तो अंतर्धान का मतलब क्या होता है? लुप्त हो जाना। ठीक है, तो कह रहा है कि कौन सा शब्द है लुप्त, अदृश्य, ओझल और अंतर्निहित, इन चार में से कौन सा ऐसा शब्द है जो अंतर्धान शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, प्रश्न को समझिएगा। तो अंतर्ध्यान बोलते हैं ना कि परमात्मा मुझे दर्शन देकर अंतर्ध्यान हो गए, बोलते हैं, यानी कि वो क्या हो गए? लुप्त हो गए। ठीक है, जो आंखों के सामने से गायब हो जाए, दिखाई ना दे तो अदृश्य हो गए। ठीक है, उसी तरह ओझल, आंखों से जो हट जाए उसे हम ओझल हो गया बोलते हैं ना। लेकिन अंतर्धान का पर्यायवाची में लुप्त भी है, अदृश्य भी है, ओझल भी है। अंतर्निहित जो है, आंसर नंबर डी, अंतर्निहित, ये जो शब्द है वो हमारे लिए इस शब्द अंतर्धान का पर्यायवाची शब्द नहीं है। सो आंसर नंबर डी आपका इसका आंसर होगा। ठीक है, जो हमारे लिए पर्यायवाची नहीं है। क्लियर। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। ठीक है, समझ में आ रहा है बेटा? ठीक है, और आपको बोर्ड नजर आ रहा है कि नहीं? ठीक है, बोर्ड में क्वेश्चन नजर आ रहे हैं नहीं? क्योंकि अगर मैं इसे बहुत ज़्यादा अगर हम इसे जूम करने की कोशिश करते हैं तो वर्ड्स जो है वो थोड़े से धुंधले हो जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन पेपर आपके सामने है, यहाँ मैं सिर्फ समझाने की प्रैक्टिस कर रही हूँ आपको। ठीक है, अगली बात, क्वेश्चन नंबर 105 कहता है कि निर्दयी, विरहणी और नरक, ध्यान समझेंगे, निर्दयी, विरहणी और नरक, इन तीनों शब्दों के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए दिया है निर्दयी शब्द शुद्ध है, ऑप्शन नंबर डी है विरहणी शब्द शुद्ध है, ऑप्शन नंबर सी है नरक शब्द शुद्ध है और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त तीनों शब्द शुद्ध है। ठीक है, अब मैं आपको बताने की कोशिश करती हूँ कि मामला यहाँ पर क्या है। ठीक है, मामला यहाँ पर ये आता है कि यहाँ देखने वाली बात है कि यहाँ जो निर्दयी है, क्या वो निर्दयी शब्द शुद्ध है? क्या वो निर्दयी शब्द शुद्ध है? तो देखिएगा कि हम निर्दयी लिखते हैं, हम जो निर्दयी लिखते हैं उसमें आर एफ वर्ण जो है न और द के बीच में है, इसलिए जब हलंत वाला र आता है तो आने वाले वर्णाक्षर के ऊपर टोपी है, इसलिए निर्दयी शब्द शुद्ध है। ठीक है, अगली बात, जब हम तत्सम शब्द नर्क का प्रयोग करते हैं तो इसका एक रूप नरक भी कहा जाता है। ठीक है, इसलिए नरक शब्द भी शुद्ध है। ठीक है, तो आपके ऑप्शन नंबर ए भी सही है, ऑप्शन नंबर सी भी सही है। ठीक है, लेकिन जब हम विरहणी कहते हैं तो विरहणी नहीं बल्कि विरहिणी होता है। समझ में आ रही बात मैं क्या बोल रही हूँ? तो कहीं ना कहीं यहाँ जो ऑप्शन नंबर डी दिया है ना, उपयुक्त तीनों शब्द शुद्ध हैं, ये ऑप्शन भी आपका यहाँ पर गलत है। ठीक है, क्योंकि विरहणी नहीं बोलते, विरहिणी बोलते हैं। ठीक है, तो प्रश्न ये होना चाहिए कि निर्दयी, विरहिणी और नरक, इन तीनों शब्द के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही है? तो ऑप्शन ये होना चाहिए विरहिणी शब्द अशुद्ध है होना चाहिए। अब वो व्यापम क्या आंसर लेता है हम नहीं कह सकते। तो थोड़ा सा ये क्वेश्चन जो है 105 जो है वो थोड़ा सा डाउटफुल है। ठीक है, क्योंकि निर्दयी शब्द भी शुद्ध है, नरक शब्द भी शुद्ध है। ठीक है, विरहिणी शब्द अशुद्ध है क्योंकि विरहिणी नहीं बल्कि विरहिणी कहा जाता है, इसलिए अगर ऑप्शन दे रहा है तो बी में आपको लिखना था विरहिणी शब्द अशुद्ध है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ये क्वेश्चन मेरे अनुसार थोड़ा सा डाउटफुल है। अब वो व्यापम चाहता है, वो क्या आंसर लेगा वो देखने वाली बात है। ठीक है, अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है 105 के लिए। ठीक है, 105 के बाद में 106 के लिए। 106 में क्या प्रश्न दिया है? 106 में दिया हुआ है प्रश्न, और वो प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित शब्द में जो शब्द शुद्ध है उसका चयन कीजिए। यानी आपको यहाँ पर प्रश्न कहाँ से आया? वर्तनी शुद्धिकरण से। कहाँ से प्रश्न पूछा आपको यहाँ पर? वर्तनी से, ठीक है। जो क्लास आपको बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली लगी थी, क्योंकि बहुत सारे आई थिंक मैंने 40-50 नियम बताए थे उसमें जो आपको बहुत परेशान कर रहा था, ठीक है। तो वर्तनी से प्रश्न पूछा है कि निम्नलिखित शब्दों में जो शब्द शुद्ध है, है ना, उसका चयन कीजिए। पहला दिया है अनुगृह, ऑप्शन बी है सहस्त्र, ऑप्शन सी है आह्लाद, ऑप्शन डी है सुगंधी, ठीक है। तो ध्यान रखने वाली बात है कि अनुग्रह होता है, ठीक है, अनुग्रह नहीं होता बल्कि अनुग्रह कहते हैं, ठीक है। सुगंध अगर हम कहें तो केवल सुगंध होता है, ठीक है, सुगंध होता है, सुगंधी हम आपकी विशेषता बताने के लिए प्रयोग करते हैं, और आह्लाद होता है ना कि आह्लाद, ठीक है। इसलिए सबसे शुद्ध है यहाँ पर हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी जो है सहस्त्र, ठीक है। आ गई बात समझ में। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 107 में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 106 का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में, और नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट वन क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 107, ठीक है। 107 में यहाँ पर दिया है प्रश्न, महीधर, जारज एवं धाराधर, इन तीनों शब्द के संदर्भ में सही विकल्प का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर ए दिया है महीधर शब्द शुद्ध है, जारज शब्द शुद्ध है, धाराधर शब्द शुद्ध है, उपयुक्त तीनों शब्द शुद्ध है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे कि अगर हम कहें महीधर, ठीक है, और जारज, तो महीधर का मतलब होता है पृथ्वी को धारण करने वाला, ठीक है। जारज का मतलब होता है सौतेला पुत्र, ठीक है। और धाराधर में देखा जाए तो यहाँ पर भी प्रश्न में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, क्योंकि महीधर शब्द तो शुद्ध है, ठीक है, जारज शब्द भी शुद्ध है, लेकिन धाराधर कहता है तो यह शब्द अशुद्ध है, क्योंकि धाराधर नहीं बल्कि हम धराधर कहते हैं, यानी कि पृथ्वी को धारण करने वाला। तो यहाँ पर दिया है उपयुक्त तीनों शब्द शुद्ध है, तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो अगर यहाँ पर वो वर्तनी प्रभावित शब्द पूछ रहा है तो वर्तनी के अनुसार धाराधर जो है वो अशुद्ध है, ठीक है। तो आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, और लिखा जाना चाहिए कि धाराधर शब्द अशुद्ध है, परंतु आपके प्रश्न में ऐसा दिया नहीं है, तो ये भी व्यापम जो है हो सकता है कि व्यापम तीसरे आंसर को, मतलब आंसर नंबर डी को ले सकता है, पर मैं जहाँ तक समझती हूँ।
यहाँ पर सही विकल्प का चयन करने बोला गया है, यानी कि वर्तनी शुद्धिकरण पूछा है, तो धाराधर शब्द यहाँ पर अशुद्ध है। क्लियर हो गई चीजें, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या है, 107 के बाद में आता है 108, ठीक है। 108 में क्या दिया है, नीचे दिए गए शब्दों के, मैं आपको यह ऑप्शन जो आपका पेपर है ना सेट सी का मैं क्वेश्चन बता रही हूँ ना आपको, और सेट बी और सेट सी कोई भी सेट हो क्वेश्चन फंबल हो जाते हैं, आगे पीछे हो जाते हैं, तो ये जो क्रम है वो सेट सी का है, तो परेशान ना होंगे, ठीक है। तो अब तक मैंने बताया कि 101 में है ऑप्शन नंबर डी, 102 में है ऑप्शन नंबर डी, 103 में है ऑप्शन नंबर डी, 104 में है ऑप्शन नंबर डी, 105 में क्वेश्चन थोड़ा सा मुझे गलत लगा, इसलिए उसका आंसर है विरहिणी शब्द अशुद्ध है। ऑप्शन नंबर 106 में आंसर लिया सहस्त्र, ऑप्शन नंबर सी। अब हम पढ़ रहे हैं 107, जिसमें मैंने बताया कि धाराधर ऑप्शन नंबर सी भी कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है, लेकिन 108 नीचे दिए गए शब्दों में शुद्ध अशुद्ध संबंधी सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर फिर से आपको वर्तनी से संबंधित प्रश्न पूछा है, ठीक है। अब देखा जाए तो परिणित शुद्ध शब्द है, द्वंद्व शुद्ध शब्द है, तत्सार शुद्ध शब्द है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर आपका डी। अब ये ऑप्शन डी क्यों है? अब आपका सबका दिमाग का कंफ्यूजन कहता है कि द्वंद्व जो है वो गलत है, ठीक है। तो ध्यान देने वाली कि परिणित मतलब जिसकी पूरी हो जाए, मतलब वो एक परिणय जो कहते हैं विवाह संबंध, परिणीता जो वैवाहिक हो गई जिसका विवाह हो चुका, तो जो परिणित है यानी कि जो संपन्न हो चुका, तो ये स्पेलिंग करेक्शन है। तत्सार का मतलब होता है जहाँ चीज़ों को गर्म किया जाता है, तो इसकी स्पेलिंग भी शुद्ध है। अब आपका दिमाग का कंफ्यूजन लेकर क्रिएट कर रहा है माइंड में इस द्वंद्व और द्वंद्व को लेकर, तो ध्यान से समझने वाली बात है कि द्वंद्व का मतलब होता है दोनों, ठीक है। जहां दोनों पद प्रधान हो वो द्वंद्व समास है, जहां दो लोगों में युद्ध हो वो द्वंद्व युद्ध है। प्रतिद्वंद्वी यानी प्रतिद्वंदी यदि हम कहते हैं जहां दो लोग एक दूसरे से झगड़ा करते हैं, लेकिन जो खुद के अंदर युद्ध चल रहा हो, जो खुद के मन के अंदर जो हलाहल चल रहा हो, उसे द्वंद्व कहते हैं। मेरे मन का द्वंद्व चल रहा है, इसलिए देखा जाए तो परिणित शुद्ध शब्द है, तत्सार भी शुद्ध है, द्वंद्व भी शुद्ध है अर्थ के आधार पर, इसलिए इसका होगा ऑप्शन नंबर डी कि उपयुक्त तीनों सही हैं, ठीक है। अब आता है अगला क्वेश्चन में।
ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? 109। ठीक है, तो 109 क्या कह रहा है? जातिवाचक संज्ञा। अब यहाँ पर प्रश्न आया है विकारी शब्द से। ठीक है, विकारी शब्द यानी कि ऐसा शब्द जो प्रयोग के अनुसार वचन, लिंग, काल और कारक रचनाओं के अनुसार उनमें विकार उत्पन्न होता है और उसी विकारी शब्द में आती है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण। यहाँ प्रश्न संज्ञा शब्द से पूछा है कि जातिवाचक संज्ञा शब्द के निर्मित भाववाचक संज्ञा शब्द है। तो मैंने पहले ही बताया था कि भाववाचक संज्ञा का निर्माण किया जा सकता है जातिवाचक संज्ञा में, क्रिया के शब्द में, विशेषण के शब्द में और अव्यय के शब्द में। यदि हम कुछ प्रत्यय लगा दें तो वहाँ भाववाचक संज्ञा क्रिएट की जा सकती है। अब यहाँ देखा जाए तो लड़का जो है वो जातिवाचक संज्ञा है। बड़प्पन, यदि हम कहते हैं बड़प्पन तो ये विशेषता है, चतुराई भी विशेषता है और चढ़ाई क्रिया है। यानी कि यहाँ पर बड़प्पन कहकर विशेषण शब्द, चतुराई कहकर विशेषण शब्द और चढ़ाई कहकर क्रिया शब्द से उसके भाववाचक संज्ञा बनाई गई है। लेकिन लड़का में पन प्रत्यय लगाकर लड़कपन बनाया गया और प्रश्न क्या कहता है कि जातिवाचक संज्ञा शब्द इनमें से कौन सा है जिससे निर्मित भाववाचक संज्ञा शब्द बनी है। तो लड़का में पन लगाने से बना है लड़कपन, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए लड़कपन। क्लियर? तो लड़का, बूढ़ा, बच्चा ये सब जातिवाचक संज्ञा है ना, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है 109 का आंसर लड़कपन। ठीक है, अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो 110 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन पेपर है सबके सामने और सबको दिखाई भी दे रहा होगा। ठीक है, तो 110, हम्म, 110 क्या कह रहा है प्रश्न? 110 में कह रहा है यह किसका पराक्रमी बालक है। इस वाक्य में यह किसका द्योतक है? ऑप्शन नंबर ए क्या कह रहा है? ऑप्शन नंबर ए कह रहा है पुरुषवाचक सर्वनाम, ऑप्शन नंबर बी है निजवाचक सर्वनाम, ऑप्शन नंबर सी है निश्चयवाचक सर्वनाम और ऑप्शन नंबर डी है संबंधवाचक सर्वनाम। मैंने पहले ही बताया था इस तरह के प्रश्न में जो सबसे पहले दिमाग में कंफ्यूजन क्रिएट करता है वो ऑप्शन नंबर ए में ही रहता है। ठीक है, तो ध्यान से समझने वाली बात है, यह किसका पराक्रमी बालक है कहता है। ठीक है, यह किसका पराक्रमी बालक है कहता है। तो अब ऑप्शन में आपको सबसे पहले दिख रहा है पुरुषवाचक और आपको नजर आ रहा होगा कि पुरुषवाचक में जो थर्ड पर्सन है, यह वह ये वे इस उस कहते हैं, वो सब हमारे लिए अन्य पुरुष को संबोधित करने वाले थर्ड पर्सन के लिए प्रयोग होने वाले शब्द हैं। ठीक है, लेकिन जब किसी बात में किसी निश्चय व्यक्ति वस्तु का बोध हो तो निश्चित सर्वनाम होता है, और निश्चित सर्वनाम में आपका आता है यह और वह। यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि यह किसका पराक्रमी बालक है, है ना। तो प्रश्न किसी निश्चित बालक के विषय में पूछा जा रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी होगा यहाँ पर निश्चयवाचक सर्वनाम। ठीक है, समझ में आ गई बातें कि जहाँ किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के बारे में पास या दूर के किसी का बोध हो तो वहाँ निश्चित सर्वनाम होता है, और निश्चित सर्वनाम के दो उदाहरण हैं, यह और वह। तो यह किसका पराक्रमी बालक है वाक्य में, यह किसका द्योतक है कहता है, तो निश्चयवाचक सर्वनाम का द्योतक है। क्लियर? ठीक है, अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में। अब अगला क्वेश्चन है 111। ठीक है, तो 111 क्या पूछता है? हाँ, 111 कहता है, आपको दिख रहा है ना? ठीक है, ठीक। तो 111 क्या कहता है कि काला घोड़ा वाक्यांश में, काला घोड़ा वाक्यांश में काला शब्द से वाक्यांश में क्या अंतर आया है? प्रश्न समझने की कोशिश करेंगे। प्रश्न क्या कहे कि काला घोड़ा वाक्यांश में काला शब्द से वाक्यांश में क्या डिफरेंसेस आए हैं। ऑप्शन नंबर ए है घोड़ा शब्द को विस्तार मिला है। ऑप्शन नंबर बी है घोड़ा शब्द की व्याप्ति मर्यादित हुई है। ऑप्शन नंबर सी है घोड़ा शब्द का महत्व बढ़ गया है। और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ प्रश्न दिया है आपके विशेषण से। ठीक है, तो विशेषण क्या होते हैं? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहा जाता है। तो जब हम विशेषण की बात कर रहे हैं तो विशेषण का प्रयोग करने से जब किसी शब्द की विशेषता बताई जाती है जिससे वो सीमित हो जाता है, वो एक मर्यादा में बंध जाता है। जैसे राधा बालिका है, ठीक है, राधा सुंदर बालिका है कहते हैं, तो उस बालिका की सुंदरता में वो सीमित हो गया है। इसलिए घोड़ा कहने से, यही एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था जब विशेषण समझा रही थी तब, कि घोड़ा कहने से जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है, और घोड़ा में यदि हम काला लगा दे रहे हैं तो काला घोड़ा कहकर वह उसकी विशेषता बताकर उसे सीमित रूप में बांध रहा है। इसलिए घोड़ा शब्द की व्याप्ति जो है वो मर्यादित हो गई है, विस्तार नहीं मिला है, न ही इसका महत्व बढ़ा है, बल्कि उसकी जो मर्यादा है घोड़े की, उसकी व्याप्ति जो है वो मर्यादित हो गई है। तो इसका है ऑप्शन नंबर बी कि घोड़ा शब्द की व्याप्ति जो है वो मर्यादित हो गई है। यानी कि जब हम विशेषण का प्रयोग करते हैं तो वहाँ पर शब्द जो है विशेषता के अनुसार अपनी मर्यादा में बंध जाता है। ठीक है, अब हम आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट वन क्वेश्चन है आपका 111। ठीक है, के बाद में 111 के बाद में 112, ठीक है। नीचे दिए गए शब्दों में नाम धातु शब्द का चयन कीजिए। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न है आपका वर्ब से, मतलब कि क्रिया से। तो संज्ञा भी पूछ लिया, सर्वनाम भी पूछ लिया, आपको विशेषण भी पूछ लिया। अब प्रश्न आया है क्रिया से, ठीक है, यानी कि विकारी शब्द से, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था किसी भी कार्य के करने या होने के समय का बोध हो किसी भी कार्य का, तो वहां पर होती है क्रिया। प्रश्न पूछा है नीचे दिए गए शब्दों में नाम धातु शब्द का चयन कीजिए, मतलब आपको डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ब से यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए है खिलवाना, ऑप्शन नंबर बी है उठवाना, ऑप्शन नंबर सी है बदलना और ऑप्शन नंबर डी है हथियाना। तो देखा जाए तो खिलवाना, उठवाना और बदलना ये तीनों आपके प्रेरणार्थक क्रिया है, यानी कि पॉजिटिव वर्ब। लेकिन जब किसी संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के शब्दों को लेकर यदि हम उसे क्रिया का रूप देते हैं तो वहाँ होती है नाम धातु क्रिया, इसलिए ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर नाम धातु क्रिया के लिए, ठीक है। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में, और अगला क्वेश्चन है आपका 112 के बाद 13। 113 में क्या प्रश्न पूछा है कि निम्नांकित में से वर्तनी की दृष्टि से त्रुटिपूर्ण शब्द को पहचानिए। फिर से यहाँ वर्तनी से प्रश्न पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है आशीर्वाद, ऑप्शन नंबर डी है विद्रूप, ऑप्शन नंबर सी है लावण्य और ऑप्शन नंबर डी है कुमुदनी, ठीक है। तो आशीर्वाद की स्पेलिंग भी करेक्ट है क्योंकि यहाँ जो आर एफ वर्ण है श और र के बीच में है, इसलिए र जो है अपने आने वाले वर्ण के ऊपर टोपी है, इसलिए आशीर्वाद की स्पेलिंग करेक्ट है। विद्रुप कहता है तो उसका भी स्पेलिंग करेक्ट है। अब आप कहेंगे कि हम इसमें द में जो र है वहाँ पर आपके प में जाना चाहिए, लेकिन ध्यान रखेंगे जब ऐसी गोल घुंटी वाली, जैसे कि द हो गया, ट हो गया, ड हो गया, ठीक है, और अगर आपका ढक्कन का ढ हो गया, इस सिचुएशन में यदि हलंत वाला र आता है तो चूंकि इसकी खड़ी पाई को हटना है, गोल घुंटी को हटाई नहीं जा सकती, इसलिए हलंत वाला द तो रहता ही है, र जो है इस रूप में जुड़ जाता है, इसलिए द्र हो गया, ये त्र हो गया, ये ड्र हो गया और ये ढ्र हो गया, ठीक है। तो देखने वाली बात है कि विद्रूप कह रहा है तो द में ऊ की मात्रा और र है, इसलिए विद्रूप हुआ। लावण्य की स्पेलिंग सकी, लेकिन कुमुदनी ना कहकर हम कहते हैं कुमुदिनी, ठीक है, हम कहते हैं कुमुदिनी। तो इस तरह देखा जाए तो ऑप्शन नंबर आपका जो डी है वो आपका यहाँ पर वर्तनी की दृष्टि से त्रुटिपूर्ण है, ठीक है। तो 113 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में।
अगला क्वेश्चन है आपका 114, मतलब 114 नंबर का प्रश्न। और क्या पूछा है 114 नंबर के प्रश्न में? फिर से यहाँ वर्तनी से प्रश्न पूछा गया है कि निम्नांकित में से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। निम्नांकित में से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। एक दिया है उज्जवल, एक दिया है कैलाश, एक दिया है ऐरावत और ये दिया है द्वारका। ध्यान से समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर उज्जवल दिया है, ध्यान रखिएगा, उज्जवल यानी कि ज यहाँ पर पूरा है, उज्जवल। वर्तनी कब शुद्ध होगी? जब हमारे उच्चारण शुद्ध होंगे। क्लियर? उज्जवल होता है कि उज्जवल होता है? उज्जवल होता है ना, इसलिए जब हम उज्जवल लिखते हैं तो दो बार आधा ज आता है, ठीक है, उज्जवल, ठीक है। दूसरी बात, एरावत नहीं होता बल्कि होता है ऐरावत, ठीक है। आगे समझ में, ये कौन था आपको सबको मालूम होगा, धर्मशास्त्र के अनुसार ऐरावत हाथी था, ठीक है। और इसी तरह अब आपका दिमाग जाता है कि ये शुद्ध है, है ना, लेकिन जब आप शुद्ध देखेंगे तो कैलाश होता है, न कि कैलाश, ठीक है। अगली बात द्वारका, इसमें भी आपको कंफ्यूजन है, आप क्या कहते हो? द्वारिका। तो हम जो उच्चारण करते हैं अपनी आवश्यकताओं के अनुसार वर्तनी को अशुद्ध कर देते हैं जब उनके उच्चारण में ही गलती करते हैं। तो ध्यान से समझने वाली बात है कि यहाँ पर जो कैलाश है वो शब्द भी क्या है आपका अशुद्ध है, लेकिन यहाँ पर पूछा गया शुद्ध। अब आप बोलेंगे कैलाश कैसा शुद्ध है? क्योंकि कैलाश नहीं बल्कि कैलाश है, ठीक है। अपनी सुविधा के लिए हम जब हम शक्कर को शक्कर बोलते हैं, वैसे ही कैलाश को हम कैलाश बोलते हैं, नमस्कार को हम नमस्कार बोलते हैं। तो जब आप वर्तनी के शुद्धिकरण वाले किसी पुस्तक में जाके देखेंगे तो हरदेव बारी हो या वसुदेव नंदन हो या किसी भी तमाम प्रकार की पुस्तकों में देखिए तो कैलाश नहीं बल्कि शुद्ध रूप होता है कैलाश। दूसरी बात, द्वारिका नहीं होता, द्वारका होता, द्वारकाधीश नाम था, हम द्वारिका कह लेते हैं क्योंकि हम अल्प प्राणीकरण महाप्राणीकरण करते हैं। तो प्रश्न ने क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। उज्जवल भी अशुद्ध है, ऐरावत भी अशुद्ध है, कैलाश भी अशुद्ध है, तो इसका है ऑप्शन नंबर डी कि द्वारका जो है वो शुद्ध शब्द है। आ गया समझ में? अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 115 में। तो 115 में क्या प्रश्न पूछा है? 115 प्रश्न में पूछा है आपका कि कौन सा शब्द अशुद्ध है। फिर से वर्तनी से संबंधित, बाबा रे कितने सारे वर्तनी से संबंधित प्रश्न है। ऑप्शन नंबर ए दिया है कनिष्ठ, ऑप्शन नंबर बी है चिन्ह, ऑप्शन नंबर सी है ब्राह्मण, ऑप्शन नंबर डी है सभी। अब आपको लग रहा होगा कि हाँ सब तो सही है, ठीक है, आपको क्या लग रहा होगा कि सब तो सही है। कभी आपने गौर किया है कि कनिष्ठ होता है कि कनिष्ठ होता है? कनिष्ठ होता है, ठीक है। दूसरी बात, चिन्ह नहीं चिन्ह होता है, यानी कि इस तरह होता है। और कुछ पुस्तकों में देखिएगा कि ये जो है इस रूप में लिखा होता है, ठीक है। दूसरी बात, ब्राह्मण नहीं होता रे भाई, ब्राह्मण होता है। इसलिए देखा जाए तो ह आधा होता है, ब्राह्मण, ठीक है। कभी-कभी आपने देखा होगा कि ये इस रूप में यहाँ पर मिला होता है, ठीक है। क्लियर हो गई चीज़ें। तो देखा जाए तो कनिष्ठ, चिन्ह, ब्राह्मण और सभी, इनमें से प्रश्न क्या कह रहा है कि कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो देखा जाए तो ऑप्शन नंबर डी सारे शब्द अशुद्ध हैं, ठीक है। आगे समझ में। अब आते हैं अगला क्वेश्चन में। तो अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? 116, ठीक है। 116 क्या कहता है? कहता है कौन सा शब्द शुद्ध है? फिर से वर्तनी शुद्धिकरण से प्रश्न पूछा है। ऑप्शन नंबर ए है चावल, ऑप्शन नंबर बी है ऋषिकेश, ऑप्शन नंबर सी है अनाधिकृत, ऑप्शन नंबर डी है कवयित्री, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको जो करेक्शन के साथ में है उसको फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब देखा जाए तो कुंडलियों के अनुसार यदि हमारे ज़िंदगी में कुछ असुविधा होती है या कुछ हमारे कुंडलियों के अनुसार हमें कोई परेशानी होती है तो पंडित जी हमारे नाम की स्पेलिंग को चेंज करवा देते हैं, ठीक है। तो ऋतिक से ऋतिक हो गया, ठीक है। इसी तरह आपको लगता है कि ऋषिकेश नहीं बल्कि ऋषिकेश होगा। अरे भाई, हर जगह वो चीज़ फॉलो नहीं होते। अब एम आई एन ए भी मीना होता है, M double E N A भी मीना होता है। इसका मतलब ये नहीं है कि इंग्लिश की तरह हिंदी में भी हर जगह वही चीज़ मायने होगी, क्योंकि हिंदी में एक बिंदी का फ़र्क है, छोटी ऊ बड़ी ऊ, छोटी ई बड़ी ई की मात्रा से भी शब्द के अर्थ जो है वो बदल जाते हैं। प्रश्न ने क्या पूछा है कि कौन सा शब्द शुद्ध है? हम तो चावल कहते हैं, चावल होता है कि चावल होता है? चावल जैसा कोई शब्द नहीं है। जैसे छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर अति आवश्यकता के अनुसार अनावश्यक तौर पर हम चंद्र बिंदु का प्रयोग करते हैं तो हाथी से हाथी हो जाता है, चौर से चौर हो जाता है। उसी रूल को फॉलो करते हुए हम शिक्षित वर्ग के लोग भी चावल बोलते हैं, जबकि चावल नहीं बल्कि चावल होता है। तो ये जो शब्द है चावल, ये आपका अशुद्ध है। ऋषिकेश नहीं होता बल्कि ऋषि का री होता है, ऋषिकेश होता है, ठीक है।
उसी प्रकार अनाधिकृत नहीं बल्कि अनधिकृत होता है, यहाँ पर आ की मात्रा नहीं होगी, यानी कि यहाँ पर होता है अनधिकृत, ठीक है, अनधिकार होता है ना कि अनाधिकार, ठीक है ना, आ रही बात समझ में। लेकिन सबसे शुद्ध है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी कवयित्री, ठीक है, तो कवित्री नहीं है बल्कि कवयित्री बोलते हैं। तो इस क्वेश्चन का 116 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी कवयित्री, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। ऑप्शन नंबर 117 क्वेश्चन कहता है गुलाब शब्द है कि यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है कि जातिवाचक संज्ञा है कि भाववाचक संज्ञा है कि द्रव्यवाचक संज्ञा है। मैंने आपको एक एग्जाम्पल आम से बताया था ना, एज अ फ्रूट यदि हम आम कहते हैं तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है। एज अ टेस्ट हम कहते हैं तो भाववाचक संज्ञा है, एज अ ग्रुप हम कहते हैं तो हमारे लिए समूहवाचक संज्ञा है, और एज अ वैरायटी कहते हैं तो जातिवाचक संज्ञा है, और अगर वो एक तत्व है जैसे खरीदा और बेचा जा सकता है, खाया जा सकता है, तो वो मटेरियल नाउन है। यहाँ पर प्रश्न पूछा है गुलाब शब्द है, यदि वो कहता है फूल, यदि वो कहता है फूल तो एक ही प्रकार का फूल नहीं है, कुर्सी मंत्री कहता है तो एक ही प्रकार का नहीं है, लेकिन यहाँ पर फूल ना कहकर स्पेसिफिक किया है गुलाब को। इसलिए जब किसी एक ही व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो तो प्रॉपर नाउन यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है, तो गुलाब में आएगा ऑप्शन नंबर ए व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्लियर? अब हम आते हैं अगला क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है आपका 118। तो 118 में क्या प्रश्न पूछा है? निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। देखिए यही प्रश्न फिर से रिपीट किया, यह किसका पराक्रमी बालक है मैं भी किया था, और यहाँ भी आपको वही पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कह रहा है? निश्चयवाचक सर्वनाम का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर ए है यह, ऑप्शन नंबर बी है कोई, ऑप्शन नंबर सी है जैसा, और ऑप्शन नंबर डी है कौन। कोई जो है वो अनिश्चित सर्वनाम है, कौन जो है वो प्रश्नवाचक है, और जैसा जो है संबंध सूचक है। इसलिए ऑप्शन नंबर ए यह, ये आपका निश्चित सर्वनाम का उदाहरण है, ठीक है। अगला आते हैं क्वेश्चन नंबर 119 में, ठीक है। तो 119 क्या पूछता है? मेधावी छात्र, ठीक है। ये फिर से आपका विशेषण से प्रश्न पूछ रहा है। मेधावी छात्र किस विशेषण का उदाहरण है? ऑप्शन नंबर ए है संख्यावाचक, ऑप्शन नंबर बी है परिमाणवाचक, ऑप्शन नंबर डी है गुण, सी गुणवाचक, ऑप्शन नंबर डी है सर्वनाम। तो संख्या के अनुसार यदि विशेषता बताए तो संख्यावाची, निश्चित और अनिश्चित। यदि मात्रा के अनुसार बताए तो परिमाणवाचक, निश्चित और अनिश्चित। सर्वनामिक शब्द यदि संज्ञा के पहले आकर उस संज्ञा की विशेषता बताए तो सर्वनामिक। लेकिन अगर किसी व्यक्ति के गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, प्रकार, स्वाद, गंध, दिशा, समय संबंधी विशेषता बताए तो गुणवाचक। अब यहाँ छात्र एक जातिवाचक संज्ञा है। उस छात्र की विशेषता है कि वो मेधावी है, मतलब कि उसका गुण है कि he is a brilliant student. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आएगा आपका, मेधावी छात्र किस विशेषण का उदाहरण है? तो गुणवाचक विशेषण का उदाहरण है। क्लियर? अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो अगला क्वेश्चन है वो 120, प्रश्न का संख्या है आपका 120, ठीक है। तो 120 में क्या प्रश्न पूछ रहा है? निम्नांकित में से अकर्मक क्रिया के उदाहरण का चयन कीजिए। अब यहाँ पर फिर से आपको क्रिया का प्रश्न पूछा, ठीक है। तो क्रिया क्या, किसी भी कार्य का करना या होना पाया जाए तो उसे कहते हैं क्रिया। प्रश्न क्रिया में दिया है अकर्मक क्रिया। कर्म के आधार पर सकर्मक और अकर्मक दो प्रकार की क्रिया होती है। तो यहाँ कह रहे हैं अकर्मक क्रिया का उदाहरण दीजिए। तो आपको पता है कि अकर्मक क्रिया क्या होती है? जब किसी वाक्य में कर्म का अभाव हो, कर्म का अभाव होकर संपूर्ण क्रिया का जो फल है वह कर्ता पर पड़े, तब वहाँ होती है अकर्मक क्रिया। और अकर्मक क्रिया में केवल पाया जाता है कर्ता और क्रिया, उसके मध्य कर्म नहीं होता, ठीक है। तो प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नांकित में से अकर्मक क्रिया का उदाहरण का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर ए है कृष्ण कुमार ने गीता का पाठ किया, उसने भरपेट भोजन किया, पेड़ के नीचे बालक रो रहा था, उसने कुत्ते को लाठी से मारा। तो अब यहाँ पर चुनाव करते हैं कि कौन सा अकर्मक है। ऑप्शन नंबर ए में पाठ करना क्रिया है, किसका पाठ किया? गीता का, इसलिए सकर्मक हो गई। भोजन करना क्रिया है, कैसा भोजन किया? भरपेट, यानी कि ये भी सकर्मक है। मारा किससे? लाठी से, मतलब कि मारना क्रिया है, कर्म क्या है? लाठी। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अब आप कहेंगे कि ऑप्शन नंबर सी में भी तो रोना क्रिया है, पर यहाँ पर बालक जो है कर्म नहीं बल्कि बालक करता है। क्लियर हो गई चीजें? कौन रो रहा है कहें तो बालक रो रहा है, ठीक है। लेकिन क्या, किसे, किसने जैसे प्रश्न को लगाया जाए, किसका पाठ किया? गीता का पाठ किया। किससे मारा? लाठी से मारा। कैसा भोजन किया? भरपेट किया। लेकिन कौन रो रहा है कह रहे हैं तो बालक रो रहा है। काहे रो रहा है, क्यों रो रहा है, कैसे रो रहा है, इसका कोई जवाब नहीं मिल रहा। प्रश्न का जो जवाब है वो कर्ता से संबंधित मिले, वही होती है अकर्मक क्रिया। तो आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पेड़ के नीचे बालक रो रहा था, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है 121वां, ठीक है, 121।
ठीक है, तो 121 में क्या कहता है? अल्प विराम, अल्प विराम <clears throat> का उपयोग किस स्थान पर किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया है, जब एक ही शब्द के भेद के दो दो शब्दों के बीच में समुच्चय बोधक न हो वहां पर, जब एक ही शब्द भेद के तीन या अधिक शब्द आवें और उसके बीच विकल्प में समुच्चय बोधक रहे, तब अंतिम शब्द को छोड़कर शेष शब्दों के मध्य, समानाधिकरण शब्दों के बीच में, और ऑप्शन नंबर डी है उपयुक्त तीनों प्रयोगों की स्थिति में। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अब आप पूछेंगे कैसे? मैंने पहले ही बताया था, <clears throat> जब किसी वाक्य में कहते समय या लिखते समय बहुत ही कम समय के लिए रुका जाता है तब वहाँ अल्प विराम का यानी कि कॉमा का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए कहता है एक ही शब्द के बहुत सारे वैरायटी हो, जैसे राम, लक्ष्मण, सीता, गीता, भरत, मोहन, है ना, तब सभी नाम के मध्य में हम एक अल्प विराम लगाएंगे। ठीक है, दूसरा, एक ही शब्द के तीन या अधिक शब्द हो तो लास्ट वाले से पहले और लगाते हैं, राम, मोहन, लक्ष्मण, सीता, गीता और राधा, है ना, तो और से पहले जितने भी नाम थे उसके पहले भी कॉमा लगाते हैं। समानाधिकरण शब्दों के मध्य में जहां पर दोनों शब्दों में समान अधिकार होता है, ठीक है ना, तो वहां पर योजक चिन्ह है, उस योजक चिन्ह वाले शब्द के पहले जब हम और के पहले अगर कोई शब्द, जैसे मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया, तब भी अल्प विराम का इस्तेमाल करते, तो ऑप्शन आता है आपका उपयुक्त तीनों प्रयोग की स्थिति में अल्प विराम का प्रयोग जो है वो किया जाता है। तो आंसर नंबर डी, 121 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। क्लियर? अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ सबको कंफ्यूजन क्रिएट किया है विराम चिन्ह ने, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर डी के बाद में 122 में पूछता है भारत की राजधानी बताओ, इस वाक्य के अंत में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होगा? ऑप्शन नंबर ए है प्रश्न चिन्ह, ऑप्शन नंबर बी है पूर्ण विराम, ऑप्शन नंबर सी है अपूर्ण सूचक चिन्ह, ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। सबसे पहले आपके दिमाग में कंफ्यूजन का कीड़ा काट रहा है और कह रहा है कि यहाँ तो प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत की राजधानी बताओ, तो आपको लग रहा है कि प्रश्नवाचक आना चाहिए और आपको कंफ्यूज करने के लिए व्यापम ने सबसे पहला ऑप्शन दिया है आपका प्रश्न सूचक चिन्ह। और आपकी गलती क्या होती है कि आप सेंटेंस में जो ऑप्शन दिया होता है उन चारों ऑप्शन को आप केयरफुली नहीं पढ़ते, फिर भी दिमाग में कीड़ा काट रहा है कि प्रश्नवाचक ही आएगा क्योंकि वो भारत की राजधानी पूछ रहा है। तो ध्यान रखिएगा, जिस वाक्य में जिस वाक्य में प्रश्न आज्ञा के रूप में पूछा जाए वहां प्रश्न सूचक विराम चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाता। ठीक है, आ रहा समझ में? आप कहाँ जा रहे हो कहता है तो वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, इसलिए क्वेश्चन मार्क लगेगा। लेकिन अगर वो आज्ञा के तौर पर, अच्छा चलो ये तो बताओ अगर कहता है, तो वहाँ पूर्ण विराम लगेगा, ना कि प्रश्नवाचक। तो ऑप्शन नंबर बी आएगा आपके इस प्रश्न का उत्तर कि भारत की राजधानी बताओ, इस वाक्य के अंत में पूर्ण विराम यानी कि ऑप्शन नंबर बी लगाया जाएगा। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन है आपका 123 और यहाँ पर देखा जाए तो 123 में पूछा है, क्यों री क्या तू आंखों से अंधी है? इस वाक्य के अंत में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होगा? ऑप्शन नंबर वन दिया है आश्चर्य चिन्ह, मतलब कि विस्मयादि बोधक, फिर दिया है प्रश्नवाचक चिन्ह, फिर दिया है निर्देशक चिन्ह और अंत में दिया है पूर्ण विराम। ठीक है, तो फिर से दिमाग में प्रश्न उठता है कि क्यों रे तू आंखों से अंधी है अगर कह रहा है तो आपको समझ में आ रहा है कि ये विस्मयादि बोधक है, है ना? आपको लग रहा है कि ये विस्मयादि बोधक है, पर ध्यान रखिएगा कि जब विस्मयादि बोधक का इस्तेमाल किया जाता है तब मनोविकार को या मन की भावनाओं को सूचित करना हो, प्रश्नवाचक वाक्य होने के बावजूद हम विस्मयादि बोधक का ही प्रयोग वहाँ पर करते हैं। ठीक है, आगे समझ में मैंने क्या बताया कि जब अपने मन की भावनाओं को बोला जा रहा है तो प्रश्नवाचक वाक्य क्यों ना हो कि क्यों रे तू आंखों से अंधी है कह रहा है, तो वो अंधी है क्या पूछ रहा है, प्रश्न होने के बावजूद वहाँ पर हम आश्चर्य चिन्ह यानी कि ऑप्शन नंबर ए का इस्तेमाल जो है वो करेंगे, यानी कि यहाँ पर होगा विस्मयादि बोधक विराम चिन्ह। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है 24 में। 24 में क्या प्रश्न पूछा है? 24 में फिर से इससे रिलेटेड प्रश्न पूछा है। 124 में इसी से संबंधित प्रश्न पूछा गया है और क्या पूछा गया है ये कि बढ़ता हुआ मनोविकार सूचित करने के लिए, क्या पूछा है? बढ़ता हुआ मनोविकार सूचित करने के लिए प्रयुक्त विराम चिन्ह की दृष्टि से निम्नांकित में से कौन सा उदाहरण सही है? ऑप्शन नंबर वन है शोक महाशोक, इसमें दो और तीन के चिन्ह हैं। ऑप्शन नंबर बी है शोक अल्प विराम महाशोक विस्मयादि बोधक। ऑप्शन नंबर सी है आपका शोक एक और महाशोक में दो। ऑप्शन नंबर डी है शोक में दो और महाशोक में भी दो। तो आंसर इसका क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी।
ठीक है, तो क्या होता है कि जब बढ़ता हुआ मनोविकार, कि मन का विकार जो है वो बढ़ रहा है, तो सूचित करने के लिए हम दो या तीन अर्ध आपके विस्मयादि बोधक का इस्तेमाल जो है वो करते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि पहला जो है दो है तो यहाँ तीन है, यहाँ दो, यहाँ दो, ऐसे विराम चिन्ह का भी इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। ठीक है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी 124 का। ठीक है, अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में, और ये जो अगला क्वेश्चन है आपका है, यहाँ पर अगला प्रश्न आपका 125। अब यहाँ पर प्रश्न दिया है संधि से, ठीक है, तो संधि से संबंधित प्रश्न दिया है और क्या पूछा है, डेफिनेशन से रिलेटेड प्रश्न पूछा है। संधि क्या है? जब मैंने संधि की परिभाषा बताई थी तो मैंने क्या बताया था, दो वर्णाक्षरों के परस्पर मिलने से उत्पन्न होने वाले विकार को संधि कहते हैं, बताया था। ऑप्शन नंबर दिया है ए, दो वर्णों के मेल से होने वाला विकार। ऑप्शन नंबर बी दिया है दो वर्णों के मेल से बनने वाला शब्द। ऑप्शन नंबर सी दिया है दो वर्णों के मेल से बनने वाला व्यंजन। ऑप्शन नंबर डी दिया है दो वर्णों के मेल से बनने वाला स्वर। ठीक है, तो ना तो स्वर, ना तो व्यंजन, ना ही शब्द। जो विकार उत्पन्न होता है दो वर्णों के परस्पर मिलने से, जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे समझ में, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है 126 के लिए। ठीक है, तो 126 में किस प्रकार का प्रश्न पूछा है? 126 में पूछा गया है कि किस संधि के आधार पर दैवैश्वर्य शब्द का गठन हुआ है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है दीर्घ स्वर संधि, ऑप्शन है गुरु स्वर संधि, ऑप्शन सी है वृद्धि स्वर संधि, ऑप्शन डी है अयादि स्वर संधि। सारी संधि आपको पता है कि दीर्घ में दो समान वर्णाक्षर मिलकर दीर्घ की मात्रा में बदल जाते हैं। तो यदि हम कहते हैं विद्यालय, यदि हम कहते हैं गिरीश, यदि हम कहते हैं भानुदय, यदि हम कहते हैं मातृण, तो वो दीर्घ स्वर संधि है। गुरु लिखा है तो गुरु स्वर नहीं होता बल्कि गुण स्वर होता है, जहां दो अलग-अलग वर्ण अक्षर मिलकर एक नए वर्ण का निर्माण करते हैं। तो यदि हम महेश कहते हैं, इसी तरह भारतेंदु कहते हैं, इसी तरह यदि हम प्रभोदय कहते हैं, ठीक है, इसी तरह सप्तर्षि कहते हैं, तो वो गुण गुण स्वर संधि है। ठीक है, अयादि का मतलब होता है वृद्धि के नियम को पलट दिया जाए और दो वर्णाक्षरों के मध्य में य और व जैसा वर्ण आए तो वो अयादि स्वर संधि, तो पवन कहते हैं, भवन कहते हैं, सावन कहते हैं। लेकिन वृद्धि का मतलब है कि गुण स्वर संधि की प्रक्रिया से निर्मित वर्ण यदि अ और आ से मिलते हैं और मात्रा में वृद्धि हो जाती है तो हम क्यों नहीं इसके संधि विच्छेद करके देखें। तो देव में जब हम ऐश्वर्य जोड़ते हैं, है ना, दैव में जब ऐश्वर्य जोड़ते हैं तो इसका अ और इसका ए दोनों मिलकर क्या बन गए? वृद्धि स्वर संधि, ठीक है। तो देव का जो व में ए की मात्रा से दैवैश्वर्य हुआ, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है कि संधि के अनुसार दैवैश्वर्य शब्द का गठन वृद्धि स्वर संधि की प्रक्रिया से हुआ है। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है आपका 127, ठीक है। 127 कहता है अतएव में संधि है। बेटा ये भी मैंने आपको बतलाया था। पहली बात कि अतएव कह रहा है तो ये स्वर क्यों नहीं है? स्वर इसलिए नहीं है क्योंकि जब स्वर संधि होती है तो यदि दो स्वर मिलते हैं तो स्वर जो है वो मात्रा में बदलता है। दूसरी बात, यदि यही स्वर व्यंजन में मिलता है तो व्यंजन वर्ण को पूरा करता है, और यदि यही स्वर विसर्ग से पहले होता है तो अपना स्वरूप विसर्ग को बदलने में प्रयोग में करने को देता है। तो देखा जाए तो जहाँ पर आपका अतएव कह रहे हैं तो मैंने बताया था जब विसर्ग से पहले आ का स्वर हो और विसर्ग के बाद कोई अन्य स्वर हो तो विसर्ग वहीं से लुप्त हो जाता है, इसलिए अतएव से हमारा उदाहरण बना था अतएव। तो ये किस संधि का नियम है? ऑप्शन नंबर बी विसर्ग संधि का नियम है। क्लियर हो गई चीजें? ठीक है, अब आते हैं अगले रोल में। अगला क्वेश्चन क्या है? 128, ठीक है। हम्म, तो 128 कहता है कि यदि विसर्ग के बाद, यदि विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के मेल होने से जो विकार उत्पन्न होगा उसे कौन सी संधि कहेंगे? मैंने अब भी आपको बताया कि यदि विसर्ग के साथ में स्वर मिलता है या विसर्ग के साथ में व्यंजन मिलता है, ठीक है, स्वर या व्यंजन के विसर्ग से मिलने पर जो विकार उत्पन्न होता है उसे कहा जाता है विसर्ग संधि। क्लियर हो गई चीज? तो विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, ऑप्शन नंबर डी, वहां विसर्ग संधि होती है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। तो अगला प्रश्न क्या कहता है? 129। अगला कहता है स्रोत के आधार पर ठेस शब्द किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए दिया है तत्सम, ऑप्शन नंबर बी दिया है तद्भव, ऑप्शन नंबर सी है देशज, ऑप्शन नंबर डी है विदेशज। ठीक है, तो स्रोत, स्रोत का आधार क्या होता है? इतिहास, उद्भव, उद्गम, उत्पत्ति का आधार, यानी कि बेस्ड ऑन ओरिजिन।
On the formation of origin कि ऐसे शब्द जो आए कहाँ से। तो all related Sanskrit words called tatsam, Sanskrit words converted into Hindi called tadbhav. और जो विदेश से आया है, जो भारत का नहीं बल्कि अन्य देश से आया है, तो विदेशज या आगत शब्द कहते हैं। लेकिन जो अपने लोक सामान्य बोलचाल, स्थानीय परिवेश, बोली से या साधारण आम जनता के प्रयोग से जो शब्द लिए जाएंगे उसे हम देशज कहते हैं, यानी कि लोकली ओरिजिनेटेड वर्ड्स कहते हैं। तो जो ठेस है, है ना, मेरे दिल को ठेस पहुंची कहते हैं, मेरे दिल को ठोकर लगी बोलते हैं, तो ठेस शब्द है ऑप्शन नंबर सी देशज, ठीक है। तो डिबिया, ठुमरी, बैठक यदि हम कहते हैं तो सब हमारे लिए देशज शब्द की कैटेगरी में आता है। तो 129 का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन में, 130। 130 क्या प्रश्न पूछता है? 130 कहता है गल्प शब्द हिंदी में किस भाषा से लिया गया। जब मैंने आपको शब्द समझाए थे तो मैंने बताया था कि कुछ देशज शब्द ऐसे हैं जो अपने भारतीय राज्य के सीमा दायरे से प्रयोग में इस्तेमाल किए जाते हैं। ऐसे देशज शब्दों के अंतर्गत हम मराठी, गुजराती, बांग्ला, अवधी, भोजपुरी ऐसे शब्दों को भी इस्तेमाल करते हैं। दक्षिण भाषा से हम संथाली या गोंड के शब्द भी लेते हैं। तो देखा जाए तो 130 में जो गल्प है यह हमारे लिए बांग्ला शब्द है। भद्र लोग बताया था मैंने आपको, खोपा बताया था मैंने आपको, ठीक है। तो इसी तरह गल्प शब्द है जो बांग्ला शब्द है, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है आपका 131 के लिए, ठीक है। 131 क्या कहता है? निम्नलिखित में तत्सम तद्भव का युग्म नहीं है। यानी क्वेश्चन में क्या दिया है, एक तरफ दिया है तत्सम और उसका दिया है तद्भव, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए है घोटक, जिसका तद्भव है घोड़ा, चलिए ये तो सही है। घट तत्सम है, तद्भव है घड़ा, सही है। घपला गड़बड़, घपला का मतलब गड़बड़ होता है, ये भी आंसर सही है। कृष्ण को तो हम कान्हा बोलते ही हैं, ये भी सही है। तो फिर ऑप्शन तो पूरा गलत है। ऑप्शन में ये होना चाहिए कि सब सही है, लेकिन प्रश्न पूछा है तत्सम तद्भव, यानी कि एक साइड तत्सम होगा, एक साइड तद्भव होगा। तो ये युग्म है, ये भी युग्म है। घपला कोई तत्सम शब्द नहीं है, साधारण बोलचाल का ये देशज शब्द है। लेकिन कृष्ण का किसन होता है तद्भव, कृष्ण का तद्भव किसन होता है, कान्हा नहीं होता है। तो ये आंसर भी थोड़ा सा डाउट क्रिएट कर रहा है कि यहाँ पर घोटक घट ये दोनों तत्सम तद्भव का युग्म है, कृष्ण का किसन होता है, यहाँ पर ये ऑप्शन जो है वो गलत है। घपला जैसा कोई तत्सम शब्द नहीं होता जिसका अर्थ गड़बड़ लिया है। तो ये आंसर भी थोड़ा सा गड़बड़ है इस ऑप्शन की तरह। तो देखा जाए तो उत्तर यह होना चाहिए कि शब्द युग्म नहीं है, या तो घपला गड़बड़ को लेगा या तो कृष्ण कान्हा को लेगा, लेकिन ध्यान रखिएगा कृष्ण का किशन ही होता है। तो मैं भी ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा डाउटफुल है, ठीक है। अब आप कहेंगे मैडम हम किसको लेंगे, तो देखा जाए तो अगर ये इसको सही कर देता है तो वो इसको फिर आंसर लेगा, ठीक है। लेकिन देखा जाए तो ऐसा कोई शब्द नहीं है, यहाँ ऑप्शन में ये भी आपका गलत है। क्लियर, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है 132। 32 में क्या पूछा है, लीची शब्द हिंदी भाषा में कहाँ से आया है। अब ये शब्द आपके विदेशज में से लिया है, तो मैंने आपको बताया था कि अरबी, अंग्रेजी, पुर्तगीज लिखा है, वो पुर्तगाली है, चीनी। तो चाय, लीची, चिक, चीनी, चीन, ऐसा शब्द देखा जाए वो ऑप्शन नंबर डी चीनी शब्द है। तो लीची शब्द है जो चीनी शब्द से आया है, तो ऑप्शन नंबर 132 का आएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन आते हैं, अगला प्रश्न है 133 के लिए, ठीक है। 133 में दिया है क्वेश्चन कि तद्भव शब्द का उदाहरण है। तो तद्भव क्या है, संस्कृत के शब्दों का हिंदी रूपांतरण वाला शब्द तद्भव कहलाता है। तो लोटा देशज है, अलमारी विदेशज है, कर्म तत्सम है, लेकिन चक्षु का आंख ये तद्भव है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आता है आपका तद्भव। तो यहाँ पर लोटा आपका देशज, अलमारी विदेशज और कर्म जो है तत्सम शब्द है, तो ऑप्शन नंबर डी आंख, ठीक है। अब आते हैं next one question. Next one question है 134, ठीक है। हम्म, अब यहाँ दिया है 134 में क्या दिया कि हिनहिनाना शब्द, हिनहिनाना शब्द निम्नांकित में से किसका उदाहरण है? क्या वो तत्सम है, क्या वो तद्भव है, क्या देशज है या विदेशज है? तो आपको पता है all related Sanskrit words used in Hindi, Sanskrit related all words used in Hindi, Sanskrit के शब्दों का उसी रूप में हिंदी में प्रयोग किया जाना तत्सम है। Sanskrit words converted into Hindi, Sanskrit words changed into Hindi कि अर्थ के बगैर परिवर्तन के संस्कृत के शब्दों का सरल हिंदी रूपांतरण तद्भव है, ठीक है। भारत देश की सीमा से परे विदेश से आए हुए शब्दों का प्रभाव विदेशज कहलाता है, लेकिन किसी साउंड इफेक्ट पर स्थानीय बोलचाल प्रभाव से उत्पन्न ऐसे शब्द जो लोकल हैं, लोकली ओरिजिनेटेड वर्ड्स हैं, उसे देशज कहते हैं। साउंड इफेक्ट गड़गड़, भट भट, फट फट, खड़खड़, कुड़कुड़, चिड़चिड़, ये सारे साउंड इफेक्ट पर बना। तो घोड़े के हिनहन करने की आवाज़ को हमने हिनहिनाना बनाया, जो आपका इमिटिएट वर्ब यानी कि अनुकरणात्मक क्रिया है ना। तो कहीं ना कहीं यह हमारे लिए ऑप्शन नंबर सी देशज का उदाहरण है। क्लियर हो गई चीजें, ठीक है। तो हिनहिनाना शब्द जो है वो देशज शब्द है जो साउंड इफेक्ट पर बना है। अब आते हैं 135 पे। 135, अब ये 135 क्या कह रहा है? निम्नांकित में से विदेशी शब्द का चयन कीजिए। कितना सारा उसी में से प्रश्न पूछा है शब्द विचार से, ठीक है। तो चश्मा, भैंस, अगिन और चांद कहता है। तो देखने बात है कि भैंस जो है वो हमारे लिए तद्भव है। महिष का तद्भव भैंस हुआ, अग्नि से प्राकृत में बदलकर अगिन हो गया, ये तद्भव है। साथ में चंद्र का तद्भव चांद हो गया। तो प्रश्न पूछा है विदेशी शब्द कौन सा है? तो चश्मा जो है वो विदेशी शब्द है और यह चश्मा जो है वो फारसी शब्द की कैटेगरी में आता है। अब यहाँ पर सिर्फ इतने ही पूछा है कि विदेशी शब्द कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर ए चश्मा है जो विदेशी शब्द है, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में, 136। 136 क्या कहता है? निम्नांकित में से समोच्चारित, निम्नांकित में से समोच्चारित जो शब्द है उसका, जिसे हम भिन्नार्थक भी कहते हैं, जिसे शब्द युग्म कहते हैं, वो कौन सा है? ऑप्शन दिया है कि समोच्चारित शब्द क्या होते हैं? एक समान उच्चारण होने वाले शब्दों को समोच्चारित कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात, एक समान सुनाई देने पर समश्रुत कहलाता है, ठीक है, लेकिन लिखने और अर्थ के दृष्टि से भिन्न होते हैं इसलिए भिन्नार्थक कहते हैं। अगली बात, ये शब्द हमेशा जोड़े में एक जैसे महसूस होते हैं इसलिए युग्म कहलाते हैं। अब ऑप्शन है धीरे धीरे, हाथों हाथ, अनल अनिल, घर द्वार। तो धीरे धीरे शब्द जो है ये आपका एडवर्ब ऑफ मैनर्स है, ठीक है, मतलब किस प्रकार, धीरे धीरे, रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, धीरे ही धीरे। हाथों हाथ कह रहा है, हाथ ही हाथ, ये भी आपका एक अविकारी शब्द का पुनरावृत्ति है। घर द्वार कह रहा है, तो अगर हम इसका पॉइंट ऑफ व्यू ले तो धीरे धीरे कहकर ये हमारे लिए अव्ययी भाव समास, हाथों हाथ कहकर अव्ययी भाव समास और घर द्वार कहकर हमारे लिए द्वंद्व समास बनाता है अकॉर्डिंग टू समास, है ना। लेकिन यहाँ कह रहा है समुच्चारित भिन्नार्थक, तो देखिए धीरे धीरे जो है वो एक रीति है, हाथों हाथ एक अव्यय शब्द की पुनरावृत्ति है, घर द्वार में दो शब्दों के अलग अलग प्रभाव है। लेकिन अनल और अनिल कहें तो अनल का मतलब होता है आग और अनिल का मतलब होती है हवा, ठीक है। तो समुच्चारित शब्द क्या होता है? उच्चारण की गलती से एक समान उच्चारित होने वाला, एक समान सुनाई देने वाला पर अर्थ की दृष्टि से युग्म में आने वाले शब्द जो भिन्न होते हैं उसे भिन्नार्थक कहते हैं। तो 136 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अनल और अनिल। क्लियर हो गई चीजें। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 137 में।
समझ में आ रहा है? ठीक है, 137, ठीक है। अब 137 क्वेश्चन में क्या पूछा है, किस भाषा को, किसी भाषा के मूल शब्द को क्या कहा जाता है? अरे ये तो मैंने भी आपको तत्सम बताते समय बताया था, है ना। तो मुझे लगता है कि जिसने मेरी हिंदी की वीडियो को बहुत केयरफुली पढ़ा होगा, सुना होगा, समझा होगा, मैंने बाल की खाल निकालते निकालते हर एक चीज़ को बताने की कोशिश की थी, क्योंकि प्रश्न का दायरा जो है वो पहले के समय में एकदम से कि इसमें कौन सी क्रिया है, इसमें विशेषण शब्द बताइए, ऐसे प्रश्नों से हटकर अब अंदरूनी चीज़ों को भी पूछने लगा है, ठीक है। तो प्रश्न कहते हैं किसी भाषा के मूल शब्द को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए तत्सम, बी है देशज, ऑप्शन सी है तद्भव और ऑप्शन डी है विदेशज। तो किसी भी भाषा के मूल शब्द को तत्सम कहा जाता है। और तत्सम क्यों कहते हैं? क्योंकि संस्कृत, संस्कृत से ही सभी भाषाओं का जन्म हुआ है। भारत के अंदर तमाम प्रकार की जो भाषाएं हैं उसका उद्भव संस्कृत के वैदिक लौकिक, फिर आपका आता है प्राकृत पाली का पहला रूप और अपभ्रंश, और उसी अपभ्रंश के अंतर्गत बोली में भी संस्कृत का प्रभाव था। तो किसी भी भाषा के मूल शब्द को तत्सम कहा जाता है और यही मूल शब्द धातु है। जैसे कि यदि हम वद कह रहे हैं, इससे बन जाता है बोल, तो इसका जो मूल रूप है उसे ही तत्सम कहा जाता है। क्लियर हो गई चीजें? ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है आपका 138 के लिए, ठीक है, 138। तो इनमें से कौन सा शब्द देशज नहीं है? ठीक है, इनमें से कौन सा शब्द देशज नहीं है? अब यहाँ पर ऑप्शन क्या आ गया है आपका, ठीक है, इनमें से कौन सा शब्द देशज नहीं है? ऑप्शन दिया है नींद, तेंदुआ, खिड़की और ठेस। ठीक है, तो समझने वाली बात है कि यहाँ पर हम देखें तो देशज नहीं है कह रहा है, मतलब कि स्थानीय बोलचाल के प्रभाव से प्रयोग होने वाले शब्द को देशज कहते हैं, जिसकी उत्पत्ति अज्ञात होती है। लोक बोली भाषा के शब्द को देशज कहा जाता है। तो अगर देखा जाए तेंदुआ, खिड़की और ठेस, ये जो है हमारे लिए देशज शब्द है, ठीक है। लेकिन निद्रा का तद्भव होता है नींद, ठीक है। खिड़की यदि हम कहते हैं तो खिड़की हमारे लिए विदेशज शब्द है, खिड़की विदेशज शब्द है जो आपके फारसी में आता है, ठीक है। तेंदुआ जो है वो हमारा देशज शब्द है, ठेस जो है देशज शब्द है। लेकिन ना खिड़की, तेंदुआ और ठेस ये सभी देशज शब्द है। झरोखा, खिड़की कहते हैं ना, ये सब हमारे लिए देशज है। लेकिन निद्रा का, निद्रा जो तत्सम शब्द है, इस निद्रा का तद्भव है हमारे लिए नींद। और प्रश्न ने क्या पूछा है कि कौन सा शब्द देशज नहीं है, तो इन तीन ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर ए नींद देशज शब्द नहीं है, बाकी सारे शब्द जो हैं हमारे लिए देशज हैं, ठीक है। अब आते हैं 139 में।
139 क्या पूछता है? अपील शब्द किस भाषा से संबंधित है? अपील शब्द किस भाषा से संबंधित है? ऑप्शन ए उर्दू, बी फारसी, सी अरबी और डी अंग्रेजी। आप सभी को पता है कि मैंने अभी कोर्ट में अर्जी लगाई है कहता है, मैंने अपील किया है कहता है, तो अर्जी शब्द जो है वो अरबी का शब्द है, लेकिन ऑप्शन नंबर डी जो है वह हमारे लिए अपील अंग्रेजी भाषा का शब्द है। क्लियर? अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में, ठीक है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है 140, ठीक है, तो 140, ठीक है। ज़्यादा जूम करने से कहीं चीज़ें फट तो नहीं, मतलब इस राइटिंग डिस्टर्ब तो नहीं हो रहा है ना, समझ में आ रही होगी। निम्नलिखित में से देशज शब्द कौन सा है? फिर से देशज शब्द पूछा है भर भर के शब्दों में से। तो आपको जब मैंने बताया था विदेशज शब्द, तो मैंने बताया था कि जब हम मुगल शासकों के संपर्क में आए तो हमने अपनी सुविधा के अनुसार चीज़ों को परिवर्तन किया। तो दुका था, यानी कि वो हमारे लिए चंद्र बिंदु वाला दुका था, ठीक है। इसी तरह हमारे लिए मका था, हमने चंद्र बिंदु को हटाकर दुका से दुकान बना दिया, मका से मकान बना दिया, ठीक है। इसी तरह नशा, ये जो था वो हमारे लिए नशा था, ठीक है ना, नशा था, हमने उसे नशा बना दिया। मलाई शब्द जो है यह भी हमारे लिए मुस्लिम शासकों की देन है। लेकिन डिबिया, ठुमरी यदि हम कहते हैं, झोला, पेट, टांग कहते हैं, तो प्रश्न ये पूछा है कि निम्नलिखित देशज शब्द कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर सी है डिबिया, जो हमारे लिए देशज शब्द है। क्लियर? अब आते हैं आगे, अगला प्रश्न है 141, ठीक है। किस विराम चिन्ह का प्रयोग शब्दों के युग्म अथवा शब्दों को दोहराने में किया जाता है? मैंने आपको विराम चिन्ह के समय बताया था, जब इक्वल वर्ड्स का रिपीटेशन हो, ठीक है, जब इक्वल वर्ड्स का रिपीटेशन हो या फिर ऐसा प्रयोग हो जहां पर इसका रिपीटेशन हो और जहां आपके दो अलग-अलग शब्दों को जोड़ने का काम करता है, तो वहां पर हम योजक चिन्ह ऑप्शन नंबर ए का इस्तेमाल जो है वो करते हैं। क्योंकि निर्देशक चिन्ह होता है, किसी को निर्देश देता है, संकेत देता है। लाघव चिन्ह किसी बात का सूक्ष्म रूप लिखने के लिए होता है, त्रुटि पूरक को, गलतियों को सुधारने के लिए प्रयोग किया जाता है। लेकिन हाइफन का यूज जो है वो वर्ड्स को रिपीटेशन देने के लिए किया जाता है। जैसे अभी थोड़ी देर पहले आपका एग्जाम्पल था, धीरे धीरे, घर द्वार जैसे शब्दों में, वहां पर हम योजक चिन्ह का इस्तेमाल जो है वो करते हैं। तो प्रश्न ने पूछा किस विराम चिन्ह का प्रयोग शब्द के युग्म मतलब जोड़े को अथवा शब्दों को रिपीटेशन के लिए किया जाता है, तो वो हमारे लिए ऑप्शन नंबर ए योजक चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में।
142, 142 है, हम्म, 142 क्या कह रहा है? हर्ष, आश्चर्य, करुणा, घृणा, भय, विषाद आदि मनोभावों को प्रकट करने के लिए वाक्य के अंत में किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? आप सभी को मैंने बताया था, वक्ता के विस्मय, जिसमें हर्ष, दया, घृणा, शोक, विषाद आदि मन के भाव प्रकट होते हैं, तो वहाँ पर हम एक्सक्लेमेटरी पंक्चुएशन यानी कि विस्मयादि बोधक विराम चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं। तो 142 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, विस्मयादि बोधक विराम चिन्ह। ठीक है, आगे समझ में, इसका इस्तेमाल वक्ता के वक्तव्य के कहने में विस्मय के तुरंत बाद लगाया जाता है। क्लियर हो गई चीज़ें। अब आते हैं अगले प्रश्न में। तो अगला प्रश्न क्या कहता है? 42 के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर 143। ठीक है, और 143 क्या कह रहा है बेटा? किसी उद्धरण के अंतर्गत यदि कोई दूसरा उद्धरण होने पर दूसरे उद्धरण के पहले और अंत में किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? ऑप्शन ए है अर्धविराम, अर्धविराम का साइन है आपका ये <coughs> योजक चिन्ह जिसका साइन है आपका ये, इकहरा उद्धरण चिन्ह सिंगल इन्वर्टेड कॉमा, और दोहरा उद्धरण चिन्ह मतलब कि डबल इन्वर्टेड कॉमा। ठीक है, इनमें से किसका इस्तेमाल करेंगे? तो आपको पता है जब उद्धरण किसी व्यक्ति की कही गई बात को वैसे का वैसा ही जब दोहराना है तब हम डबल इन्वर्टेड कॉमा का इस्तेमाल जो है वो करते हैं। ठीक है, लेकिन ध्यान रखने वाली बात है कि यदि उसी के अंदर कोई छोटा सेंटेंस आ जाता है तो वहाँ पर हम जो है वो सिंगल इन्वर्टेड कॉमा यानी कि इकहरा अवतरण चिन्ह का इस्तेमाल जो है वो करते हैं। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में, और अगला प्रश्न है 144 के लिए, किस पद में उपयुक्त विराम चिन्ह लगा है? ठीक है, किस पद में उपयुक्त विराम चिन्ह लगा, ये भी आपको पंक्चुएशन से ही क्वेश्चन पूछा है। डॉक्टर सुरेंद्र रायजादा अल्पविराम M A P H D अल्पविराम डिलीट पूर्ण विराम। डॉक्टर सुरेंद्र रायजादा अल्पविराम M A P H D अल्पविराम डिलीट पूर्ण विराम। डॉक्टर सुरेंद्र रायजादा अल्पविराम एम ए अल्पविराम पी एच डी अल्पविराम डिलीट पूर्ण विराम। ऑप्शन नंबर डी दिया है डॉक्टर सुरेंद्र रायजादा अल्पविराम एम ए अर्धविराम पी एच डी अर्धविराम डिलीट पूर्ण विराम। तो ऑप्शन नंबर डी मैंने आपको बताया था इस सेमी कॉलम का यूज किया जाता है किसी भी वाक्य में जहां पूर्ण विराम से कम और अल्प विराम से ज़्यादा समय के लिए रुका जाता है, जहां किसी लंबे सेंटेंस में कोई जो है वो सब सेंटेंस आता है तब, या किसी उपाधि या किसी जो आपके उपाधि है या जो आपकी डिग्री है उसके मध्य हम अर्धविराम का इस्तेमाल जो है वो करते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में।
अगला है क्वेश्चन आपका 145, ठीक है। अब यहाँ पर आपको इडियम और प्रोवर्ब से प्रश्न दिया गया है। प्रश्न पूछा है, रंग बदलना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन नंबर ए परिवर्तन होना, ऑप्शन नंबर बी प्रभाव उत्पन्न करना, ऑप्शन नंबर सी है डराना, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त में से कोई नहीं। रंग बदलना मतलब कि कहते हैं ना यार, आज के समय में परिस्थिति ऐसी है कि हर इंसान रंग बदलने लगा है, मतलब अपने आप को चेंज कर लेता है, यानी ऑप्शन नंबर ए रंग बदलना का उत्तर है परिवर्तन होना। ठीक है, आते हैं अब अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है 146 और क्या कहता है, हम्म कपटी मित्र किस मुहावरे का अर्थ है। अब देखिए कपटी मित्र कह रहा है, मैंने आपको पहले ही बोला था कि प्रश्न कभी भी पूछता है, कभी मुहावरा या लोकोक्ति दे देता है जिसके अर्थ से मेल करने बोलता है, कभी मुहावरे का अर्थ दे देता है जिसकी वहाँ पर मुहावरे या लोकोक्ति से पहचान करने देता है, कभी ऑप्शन में बहुत सारे मुहावरे एक लोकोक्ति होकर ऑड वन होता है या बहुत सारी लोकोक्ति होकर एक मुहावरा होकर ऑड वन होता है। यहाँ पर पूछा है कपटी मित्र, ये अर्थ है, कपटी मित्र अर्थ है। इस अर्थ को बताने वाला निम्न में से कौन सा मुहावरा जो होगा? गुदड़ी का लाल, गांठ का पूरा, आंख का तारा या आस्तीन का सांप। तो गुदड़ी का लाल प्रिय को कहेंगे, आंख का तारा भी प्रिय को कहेंगे, गांठ का पूरा भी प्रिय को कहेंगे, लेकिन जो आस्तीन का सांप है उसे ही कपटी मित्र या धोखेबाज सखा के नाम से पुकारेंगे। 146 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। 147, 147 ने क्या कहा? हवा के घोड़े पर सवार होना का उपयुक्त अर्थ है। ऑप्शन नंबर ए कल्पना करना, ऑप्शन नंबर बी तेज गति से चलना, ऑप्शन नंबर सी जल्दी में होना, ऑप्शन नंबर डी बहुत जल्दी में होना। ठीक है, तो देखा जाए तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हम लेते हैं, इसमें है आपका जो शब्द है उसमें है जल्दी में होना। ठीक है, जब कोई व्यक्ति आपके घर आता है और जाने की हड़बड़ी करता है तो कहते हैं अभी तो आए हो और अभी जाने की बात तुम तो हवा के घोड़े पर सवार हो, तो जल्दी में होना होता है। लेकिन यदि वो कहता है, दूसरा एग्जाम्पल कहता है जैसे कि हवा से बातें करना, है ना, तब उसका मतलब होता है बहुत जल्दी में होना। तो बहुत जल्दी में होना यानी हवा से बातें करना। लेकिन यदि वो हवा के घोड़े पर सवार होना कहता है तो उसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी जल्दी में होना। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। 148, ठीक है, और क्या कह रहा है?
अधजल गगरी छलकत जाए, अधजल गगरी छलकत जाए कहावत का अर्थ क्या है? ऑप्शन नंबर ए है डींग हाँकना, ऑप्शन नंबर बी है इतरा कर चलना, सी है काम की हड़बड़ी और डी है काम डालना। ठीक है, तो इसका अर्थ है ऑप्शन नंबर ए डींग हाँकना, यानी कि जो व्यक्ति जिससे कि अधूरा ज्ञान है और वो अपने को बढ़ा चढ़ा कर कहता है, तब वहाँ पर इस कहावत का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट वन क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित उपर्युक्त निम्नलिखित उपर्युक्त शब्दों में, निम्नलिखित उपर्युक्त शब्दों में मूलतः हिंदी शब्द नहीं है, उस शब्द का चयन कीजिए। ठीक है, यहाँ पर उपसर्ग की बात की गई है। ठीक है, ये जस आपको दिया ऑप्शन बेचारा, ऑप्शन बी में अचेत, ऑप्शन सी में निहत्था, ऑप्शन डी में भरपूर। अब यहाँ कह रहा है निम्नलिखित उपसर्ग से युक्त शब्द में से एक शब्द मूलतः हिंदी का नहीं है, यानी कि यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं उसमें तद्भव उपसर्ग का इस्तेमाल तीनों में से है, लेकिन एक में तद्भव यानी हिंदी का इस्तेमाल नहीं है। जब हम अचेत कहते हैं तो अ उपसर्ग हिंदी का है, जब हम भरपूर कहते हैं तो भर उपसर्ग हिंदी का है। इसी तरह यदि हम निहत्था निगोड़ा कहते हैं तो नी उपसर्ग भी आपका हिंदी का है और इससे बनने वाला शब्द भी हमारे लिए हिंदी है। लेकिन बे उपसर्ग से, है ना, बेईमान, बेवकूफ़ यदि हम कहते हैं, बेचारा कहते हैं, बेगैरत कहते हैं, ठीक है, बेइंतहा कहते हैं, ठीक है, तो ये जो बे उपसर्ग है वह उर्दू का उपसर्ग है। मतलब कि 149 में ए जो ऑप्शन दिया है बेचारा या हिंदी का उपसर्ग इस्तेमाल यहाँ पर नहीं है। क्लियर? अब आते हैं आगे 150 क्वेश्चन नंबर 150 की बात करें तो उसमें क्या पूछा है, आप देखेंगे 150 में क्या पूछा है, विसर्ग संधि शब्द का चयन कीजिए। ठीक है, हाँ देखिए क्या पूछा है यहाँ पर, विसर्ग संधि, विसर्ग संधि शब्द का चयन कीजिए। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया है अधोगति, अहरमुख, हस्तिदंत और षण्मास। ठीक है, तो विसर्ग संधि क्या होती है? विसर्ग संधि क्या होती है? जब संधि का इस्तेमाल किया जाता है, है ना, तो संधि में विसर्ग से पहले यदि अ और आ है, विसर्ग से पहले यदि अ या आ है और होने वाली संधि किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो, तब ऐसी सिचुएशन में वो आरएफ वर्ण में बदलता है। ठीक है, दूसरी बात, यदि किसी भी विसर्ग के बाद में तीसरा, चौथा, पांचवा या तो स्वर हो या तो वो हमारे लिए य, र, व और उष्म का ह हो, इस सिचुएशन में विसर्ग जो है वह ओ की मात्रा में बदलता है। तो आपको मालूम होगा कि अधः धन गति से बना था हमारे लिए अधोगति। अब आपका आरेफ वर्ण पर जाता होगा कि निह धन झर से तो निर्झर बना था, लेकिन अह में किसी प्रकार का अह दह मुख नहीं होता, ठीक है, अह मुख नहीं होता, इसलिए यह किसी भी प्रकार के विसर्ग का एग्जाम्पल नहीं है। दूसरा, षट मास से षण्मास व्यंजन संधि है और हस्ती दंत कह रहा है, तो यह भी किसी प्रकार के संधि का प्रयोग यहाँ पर विसर्ग में नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए आएगा हमारे लिए अधः गति यानी कि अधोगति, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। 151 क्या कह रहा है 151? अब यहाँ पर प्रश्न आपको समास से पूछा है, ठीक है। समास से प्रश्न पूछते हुए क्या कह रहा है, कौन सा शब्द अव्ययी भाव समास का शब्द है? ऑप्शन नंबर ए निडर, बी है कामचोर, सी है मृदुमन, डी है आशातीत। तो अव्यय शब्द क्या है? जिस शब्द का प्रथम शब्द पद अव्ययी प्रधान हो, जिस शब्द के प्रथम शब्द में अव्यय शब्द की प्रधानता हो, अव्यय शब्द की प्रधानता होकर यदि वो शब्द एक अविकारी शब्द है तब वहाँ अव्ययी भाव समास है। ये मैंने बहुत डिटेल में आपको बताया था। तो अव्यय शब्द की प्रधानता हो, अव्यय शब्द की पुनरावृत्ति एक हाइफन के इंक्लूडिंग होने से हो, या तो उपसर्ग से निर्मित एक अविकारी शब्द हो, तो वहाँ होता है अव्ययी भाव समास, ठीक है। तो काम चोर कह रहे हैं तो काम से चोरी कहकर ये करण तत्पुरुष हो रहा है। मृदु मंद, मृदु के समान मंद कहकर यह हमारे लिए तब आपका हो रहा है कर्मधारय समास। आशातीत कहता है आशा से अतीत कहकर हमारे लिए अपादान तत्पुरुष हो रहा है, लेकिन नीडर कह रहा है तो इस डर में नी उपसर्ग है और नीडर कहकर एक अविकारी शब्द का निर्माण कर रहा है, इसलिए 151 में अव्ययी भाव समास का उदाहरण है ऑप्शन नंबर ए नीडर। क्लियर? ठीक, अब आते हैं आगे। 152 पीछे पीछे चलने वाला। अब यहाँ पर आपका आता है वन वर्ड आंसर, ठीक है। पीछे पीछे चलने वाला के लिए सटीक शब्द है, क्या अनुयायी है, क्या अनुगामी है, कि अग्रगामी है, कि अंत्यम है? अनुयायी कौन होते हैं? किसी एक धर्म का अनुसरण करने वाला अनुयायी कहलाता है। अग्रगामी कौन होता है? जो आगे आगे चलता है उसे अग्रगामी कहा जाता है। अनुगामी, अनु का मतलब होता है पीछे, अनु का मतलब होता है पीछे। यह एक उपसर्ग है, इस उपसर्ग से पीछे चलने वाला गमन मतलब जाना और किसी के पीछे पीछे चलता है उसे अनुगामी कहा जाता है। और अंत्यम यानी अंतिम जो है उसे अंत्यम कहेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी है आपके क्वेश्चन नंबर 152 का आंसर कि पीछे पीछे चलने वाले के लिए अनुगामी शब्द वाक्यांश के अर्थ को बतलाता है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में।
153 अब 153 में कैसा प्रश्न पूछता है? हाँ, अब यहाँ पर सेंटेंस से क्वेश्चन आया, रचना के अनुसार, रचना के अनुसार वाक्य के कितने भेद होते हैं। ठीक है, जब मैंने आपको सेंटेंस बताया था तो मैंने कहा था कि वाक्य जो है वो भाषा की संपूर्ण इकाई होती है, वाक्य भाषा की संपूर्ण इकाई होती है। और वाक्य को जब हम क्रिएट करते हैं तो रचना के आधार पर according to formation, based on formation, based on creation या अकॉर्डिंग टू क्रिएशन या आप कह सकते हैं रचना के आधार पर, तो वाक्य तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है सरल वाक्य, सिंपल सेंटेंस, एक होता है मिश्र वाक्य, आपका होता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, और एक होता है संयुक्त वाक्य जिसे आप कंपाउंड सेंटेंस कहते हैं ना। तो रचना के आधार पर तीन प्रकार के वाक्य होते हैं, मतलब ऑप्शन नंबर सी क्लियर हो गई। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न पूछता है आपको कि निम्नलिखित में परिमाण बोधक, क्या लिखता है? परिणाम बोधक। निम्नलिखित में परिणाम बोधक संकुचित वाक्य है। ऑप्शन ए, ग्रह और उपग्रह सूर्य के आसपास घूमते हैं, इस समय वह गौतम के नाम से नहीं वरन बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुआ। पत्ते सूख रहे हैं इसलिए पीले दिखाई देते हैं, न उसमें पत्ते हैं न फूल थे। ठीक है, तो परिमाण का क्या मतलब होता है? परिमाण या परिणाम, तो परिमाण का मतलब होता है नाप तौल, ठीक है ना। परिमाणवाचक विशेषण में आपके निश्चित और अनिश्चित होते हैं, तो परिमाण का मतलब होता है नाप तौल, लेकिन परिणाम का मतलब होता है रिजल्ट, या हम उस परिणाम मतलब फल को कहते हैं। ठीक है, तो जहां पर रीजन बताया जाए ऐसा हो गया है इसलिए, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, पत्ते सूख रहे हैं इसीलिए तो वो पीले दिखाई दे रहे हैं, मतलब कि पत्तों का सूखने का परिणाम क्या है कि उसका पीला दिखाई देना। लेकिन अगर हम ना उसमें पत्ते ना फूल थे कहते हैं तो यहाँ पर किसी प्रकार का रिजल्ट दिखाई नहीं दे रहा। ठीक है, बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुए वो भी रिजल्ट नहीं है। चा-, आपके ग्रह और उपग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं, इसमें भी कोई रीजन नहीं है। ठीक है, अगर वो कहता है कि ग्रह और उपग्रह सूर्य के आसपास घूमते हैं इसलिए दिन और रात होते हैं, तब परिणाम होता है। क्लियर हो गई चीजें? ठीक है, तो 54 का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। अब आते हैं अगला 155। ठीक है, तो 155 में कहता है कि अर्थ के अनुसार वाक्य के कितने भेद हैं भाई, मतलब कि यहाँ पर भर भर के क्वेश्चन आपको जो है वो व्याकरणों से पूछा है। ठीक है, पर एक अफसोस कि रस अलंकार छंद से उसने एक भी प्रश्न नहीं पूछा। बहुत से बच्चे कह रहे होंगे कि बहुत अच्छा हुआ नहीं पूछा, हमको तो कुछ समझ में ही नहीं आता।
बहुत बच्चे बोल रहे हैं कि यार मैंने तो रस अलंकार छंद को इतना पढ़ लिया था लेकिन उसमें से एक भी प्रश्न नहीं आए। तो कोई बात नहीं, व्याकरण से तो आए। और यही सहायक संपरीक्षक की जो तैयारी आपने की थी और आज इस एनालिसिस के वजह से आप जो इसको और डीपली समझने की कोशिश करें, ये फ़ायदा देगा आपको CGPSC प्री में, ठीक है। और दुनिया जहाँ के भ्रम में बिल्कुल ना रहें कि परीक्षा नहीं होगा, ये नहीं होगा, पढ़ाई को रोकिएगा नहीं, ठीक है, क्योंकि अब तक ऐसा कोई भी आदेश अध्यादेश किसी भी प्रकार की चीज़ें जारी नहीं की गई है। तो जिस तरह आप पढ़ रहे हैं मन लगा के पढ़ते रहिए, फालतू के लोगों की बहस में या फालतू के लोगों की बातों में आकर अपना समय बर्बाद ना करें, ठीक है। तो ऐसा कोई गाइडलाइन अभी आया नहीं है, तो किसी भी चीज़ को आप अपने मन को भटकाने की कोशिश ना करें, बिल्कुल पढ़ने पर ध्यान लगाएं बच्चों, ठीक है। अब यहाँ प्रश्न पूछ रहा है अर्थ के आधार पर, ठीक है। तो जब मैंने रचना के आधार पर तीन बताए, सरल, मिश्र और संयुक्त, वैसे ही बेस्ड ऑन मीनिंग मैंने बताया था आपको सकारात्मक, नकारात्मक, प्रश्नवाचक, संदेहार्थक, विस्मयादि बोधक, इच्छार्थक, आज्ञार्थक बताया था, है ना। इसी तरह मैंने आपको पूरे बताए थे जहां पर आठ प्रकार के अर्थ के आधार पर वाक्य होते हैं, सकारात्मक, नकारात्मक, प्रश्नवाचक, विस्मयादि बोधक, ठीक है, संदेहार्थक, उसके बाद में है आपका इच्छार्थक, आज्ञार्थक, और एक होता है आपका संभावनार्थक वाक्य, मतलब कि पाँच और तीन आपके आठ प्रकार के वाक्य होते हैं, ठीक है। अब आता है अगला प्रश्न 156 के लिए, ठीक है। 156 में 156 में पूछा है निम्न लिखा निम्नांकित में से कौन सा वाक्य निषेधात्मक है, मतलब आपको फिर से वाक्य से ही प्रश्न पूछा है। तो जब अर्थ के आधार पर नकारात्मक जैसे नेगेटिव कहते हैं, जैसे निषेधात्मक कहते हैं, तो जब वाक्य में किसी कार्य का होना नहीं पाया जाए या किसी वाक्य में नकारात्मकता का भाव हो तो वहाँ पर होता है नकारात्मक वाक्य। ऑप्शन ए है राजा नगर में नहीं आए, नकारात्मक है। जिस देश में राजा नहीं रहता वहाँ की प्रजा व शांति नहीं मिलती, ये भी नकारात्मक है। राजा नगर में नहीं आए इसलिए आनंद नहीं मनाया गया, तीनों वाक्य मतलब ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी निषेधात्मक वाक्य के उदाहरण है, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न में 157, ठीक है। 157 में क्या पूछता है आपको, यह महिला का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। यहाँ प्रश्न दिया है महिला का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक है। तो महिला का पर्यायवाची, तो मैंने आपको जब युग्म शब्द बताए थे तो मैंने कहा था कि हर औरत को हम स्त्री, जनाना, नारी, औरत बोल सकते हैं, क्या नहीं बोल सकते हम, पत्नी नहीं बोल सकते, है ना। तो महिला का पर्यायवाची शब्द में औरत, नारी, अबला, स्त्री, है ना, ये हम कह सकते हैं, लेकिन पर्यायवाची में पत्नी हम नहीं कह सकते। तो महिला का पर्यायवाची शब्द डी ऑप्शन नंबर सी पत्नी नहीं है, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न में।
Option number, question number 158, question number 158, ठीक है। तो 158 में क्या पूछा है? मधुर बोलने वाले को एक शब्द में क्या कहते हैं? ऑप्शन ए मृदुभाषी, ऑप्शन बी सुभाषी, ऑप्शन सी अल्पभाषी, ऑप्शन डी है बहुभाषी। जो बहुत कम बोलता है अल्पभाषी बोलते हैं, बहुत ज़्यादा बोलता है बहुभाषी बोलते हैं। सुभाषी अगर हम कहते हैं, ठीक है, तो सुभाषी और मृदुभाषी इसमें एक थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है। सुभाषी अगर हम कहें तो जो अच्छी बात करता है उसे हम सुभाषी कहते हैं, लेकिन मधुर बोलने वाले को मृदुभाषी के नाम से पुकारा जाता है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो 58 का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 159 में। हम्म, 159 कहता है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग करने से भाषा में क्या होता है? क्या भाषा में विस्तार आता है? क्या भाषा में नीरसता आती है? क्या भाषा में कसावट आती है? और उपयुक्त सभी। जब समय का अभाव या आय के साधन बढ़ाने के लिए व्यक्ति अपने समय का सदुपयोग करना चाह रहा था, तो सबसे पहले उसने एक ऐसी चीज़ की खोज की जो कम से कम शब्दों में या कम से कम समय में उसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा या अर्थ देने वाला हो। तब जन्म हुआ वाक्यांशों के एक शब्द का। वाक्यांशों का एक शब्द का प्रयोग करने से वाक्य में एक कसावट पैदा होती है, मतलब वाक्य जो है बहुत कसा हुआ, नपा तुला और सटीक नजर आता है। इसलिए वाक्य में अनेक शब्दों का एक शब्द का प्रयोग करने से कसावट आती है। नीरसता तो उसमें देखने को नहीं मिलती क्योंकि उसमें एक नयापन हो जाता है कि हम उस सेंटेंस के लिए एक नया शब्द स्थापित करते हैं, इसलिए वो स्थापन्न हो जाता है। विस्तार तो हम उसको समास विग्रह के तौर पर लेते हैं, वो तो विस्तारित रूप में होता है जिसे हम कस के छोटे रूप में प्रयोग करते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सी आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न 160, 160 क्या कहता है? दूसरों को पीड़ा पहुंचाना, दूसरों को पीड़ा पहुंचाना के लिए एक शब्द क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए परोपकारी, बी है पर पीड़क, तीसरा है पर उपकारी, ऑप्शन नंबर डी है पर छिद्रान्वेषी। तो छिद्रान्वेषी क्या होता है? छिद्रान्वेषी जो होता है वो उसका अर्थ अलग होता है। और देखा जाए तो हम कह सकते हैं पर पीड़क जो होता है मतलब दूसरों को पीड़ा पहुंचाना, परोपकार दूसरे पर उपकार करना, परोपकारी जो दूसरों पर उपकार करता है, पर छिद्रान्वेषी जो दूसरों की हमेशा बुराई देखता है, उसकी अच्छाई और बुराई को देखता है, तो पर छिद्रान्वेषी कहलाता है। लेकिन दूसरों को पीड़ा पहुंचाता है तो पर पीड़क होता है, ठीक है। आगे समझ में, तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चन, ठीक है। तो 161 में क्या प्रश्न पूछ रहा है? 161 पूछ रहा है विदेशी भाषा से हिंदी भाषा में आया हुआ उपसर्ग निम्नलिखित में से कौन सा है? तो उपसर्ग क्या है? शब्द का वो अंश जो किसी धातु शब्द से पहले जुड़ता है। तो संस्कृत के शब्दों को तत्सम उपसर्ग, हिंदी के शब्दों को तद्भव उपसर्ग और विदेश से आए हुए उपसर्गों को विदेशज उपसर्ग कहते हैं। तो ऐसा कौन सा उपसर्ग है जो विदेशी भाषा से हिंदी में आया है? तो कौन सा है? ऑप्शन ए है कम, ऑप्शन बी है कु, ऑप्शन सी है नी और ऑप्शन डी है अन। तो सोचने वाली बात है, कु जो है वो आपका तत्सम यानी संस्कृत का है, नी जो है वो आपका तत्सम यानी संस्कृत का है, अन जो है वो तत्सम यानी संस्कृत का है। कुल मिलाकर इसमें से कु, अन और नी इसका प्रयोग हम हिंदी में भी करते हैं। जैसे कि अभी निमग्न, निवारण, निसंकोच, निहत्था, निधड़क कहते हैं। इसी तरह अनजान, अनचिन्हार कहते हैं, इसी तरह अनबोला कहते हैं, ठीक है, इसी तरह अनपचक कहते हैं, इसी तरह कुचाल, कुढंग, कुलक्षण कहते हैं। लेकिन जब कम ख्याल, कमसीन, कमजोर कहते हैं, कमबख्त कहते हैं, तो ये उर्दू का शब्द है बनाता है, ठीक है। तो इसमें से कम जो है वो ऑप्शन नंबर ए विदेशज उपसर्ग है। क्लियर हो गई चीज़ें। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है आपका 162। तो 162 में क्या प्रश्न पूछा है आपका? निम्नांकित में से किस शब्द में गुण संधि का प्रयोग हुआ है? ठीक है, ऑप्शन दिया है राजेश, ऑप्शन है रामकुमार, ऑप्शन सी है विद्यार्थी, ऑप्शन डी है यद्यपि। देखा जाए तो गुण स्वर संधि कहाँ होती है? जहाँ दो अलग-अलग वर्ण अक्षर मिलकर एक नए वर्ण का निर्माण करते हैं, वहाँ होती है गुण स्वर संधि। रामकुमार जैसा, रामकुमार जैसा कोई भी शब्द यहाँ पर प्रयोग नहीं है जो संधि में प्रयोग हो। यदि धन अपि से बनता है आपका यद्यपि, ठीक है। इसी तरह विद्या अर्थी से बनता है विद्यार्थी। लेकिन यदि हम राजा धन ईश कहते हैं, यदि हम राजा धन ईश कहते हैं तब बनता है हमारे लिए राजेश, ठीक है। तो दो अलग-अलग वर्ण से मिलकर एक नए वर्ण का निर्माण हुआ। यहाँ अ और ई से मिलकर किसका निर्माण हुआ? ए का। और यह सूत्र किसका है आपका? राजेश बनाने वाला गुण स्वर संधि। तो किस शब्द में गुण संधि का प्रयोग हुआ है कहता है, तो ऑप्शन नंबर ए है आपका राजेश, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब इसके बाद आते हैं 163 के क्वेश्चन में, और 163 का क्वेश्चन क्या पूछता है? निम्नांकित में से अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। मतलब कि जैसा पहले एक प्रश्न पूछा था वैसे ही दोबारा प्रश्न पूछा है कि निम्नांकित में से अव्ययी भाव समास का उदाहरण कौन सा है। ऑप्शन नंबर ए है मनमाना, ऑप्शन नंबर बी है डाकघर, ऑप्शन नंबर सी है स्वादहीन और ऑप्शन नंबर डी है आजीवन, ठीक है। तो मनमाना मतलब कि मन से माना कहकर तत्पुरुष हो गया, डाक घर कहता है, डाक के लिए घर कहकर तत्पुरुष हो गया, स्वादहीन स्वाद से हीन कहकर तत्पुरुष हो गया। लेकिन यदि वो आजीवन कहता है, मतलब जीवन पर्यंत, जीवन भर कहता है, तो आ उपसर्ग से निर्मित एक अविकारी शब्द बनाया है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी है आपका आजीवन, जो अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 164 में। 64 क्या कहता है? स्वयंभू शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? स्वयंभू शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए दिया है आपका, क्या दिया ऑप्शन नंबर ए में? स्वयं सेवा करने वाले को स्वयंभू कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी दिया है स्वयं के पैर पर खड़े रहने वाले युवक को स्वयंभू कहते हैं। थोड़ी देर पहले पैदा हुए शिशु को स्वयंभू कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी है जो स्वयं उत्पन्न हो। तो आपने हमेशा सुना होगा स्वयंभू शिवलिंग है, मतलब जो स्वयं से उत्पन्न हो। तो स्वयंभू शब्द का प्रयोग होता है जो स्वयं से उत्पन्न हो। थोड़ी देर पहले पैदा हुए शिशु को सद्य प्रसूत बच्चा कहते हैं। स्वयं के पैर पर खड़ा हो उसे हम कहते हैं प्रयोग के तौर पर जो आपका ऐसा व्यक्ति जो स्वयं के पैर पर खड़ा हुआ है, ठीक है, स्वयं सेवा करने वाले को अलग व्यक्ति कहते हैं, लेकिन जो स्वयं उत्पन्न हो उसे स्वयंभू कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका आएगा डी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला है 165 के लिए। ठीक है, तो 165 क्या दिया है? नीचे दिए गए वाक्य में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। ठीक है, नीचे दिए गए वाक्य में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। यहाँ पर चार वाक्य दिए हैं, इनमें से कौन सा वाक्य है जो आपका शुद्ध है और कौन सा अशुद्ध है? तो अशुद्ध वाक्य चुनना है, मतलब यहाँ पर चार ऑप्शन में से तीन जो होंगे वो शुद्ध होंगे, लेकिन एक वाक्य जो है वो आपका अशुद्ध होगा। ऑप्शन नंबर ए देता है शीघ्र ही ऐसा होने वाला है। ऑप्शन नंबर बी है वे कोई स्कूल नहीं खोले हैं। ऑप्शन नंबर सी है मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ। और ऑप्शन नंबर डी है उन्होंने सफलतापूर्वक उत्तर दिया। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वे कोई स्कूल नहीं खोले हैं न होकर उन्होंने कोई स्कूल नहीं खोला है लिखना था, तब वो वाक्य शुद्ध होता। यानी इसमें से वे कोई स्कूल नहीं खोले हैं, इनमें से 65 का ऑप्शन नंबर बी अशुद्ध है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। अगला है 167। 167 में क्या प्रश्न पूछा है? हाँ, 167 कहता है, मुझे दुख है कि आज एक बारात में जा रहा हूँ, इसलिए आपसे न मिल सकूँगा। उक्त वाक्य के संदर्भ में सही विकल्प का चयन कीजिए। ऑप्शन ए कहता है, अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग सही स्थान पर नहीं किया गया है। बी कहता है, पूर्ण विराम का प्रयोग सही स्थान पर नहीं किया गया है। ऑप्शन सी कहता है, वाक्य में शब्द क्रम सही नहीं है। ऑप्शन डी कहता है, उपयुक्त तीनों सही है। ठीक है, तो पहली बात, अल्प विराम की बात कर रहा है, मुझे दुख है कि आज मैं बारात में जा रहा हूँ, तो यहाँ अल्प विराम का प्रयोग बिल्कुल सही है, इसलिए आपसे न मिल सकूँगा, यहाँ पे पूर्ण विराम का प्रयोग सही है। तो संदर्भ में है कि अल्प विराम का प्रयोग सही स्थान पर नहीं किया गया, ये भी गलत है। संदर्भ में जो दिया है कि विराम का प्रयोग किया गया ये सही है, वाक्य में शब्द का क्रम सही नहीं है। मुझे दुख है कि आज एक बारात में जा रहा हूँ, इसलिए आपसे मिल ना सकूँगा, होना चाहिए मुझे दुख है, मुझे दुख है आपसे मिल ना सकूँगा क्योंकि मैं आज एक बारात में जा रहा हूँ, इस तरह कुछ सेंटेंस होना चाहिए। तो वाक्य के क्रम सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका आंसर आता है। ठीक है, अब आते हैं अगला 167। 167 में क्या पूछा है? 167 कहता है दिए गए विकल्पों में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। क्वेश्चन नंबर 67 का ऑप्शन नंबर ए है सभी श्रेणी के लोग वहां आए थे। बी है लड़का अच्छी चाल चलता है। सी है तुम मेरी पत, मदद पत्थर करोगे और हिंसक जीव मुझे क्या मारेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है वो अशुद्ध है। पत्थर ना होकर खाक का प्रयोग कर, तुम मेरी मदद खाक करोगे, इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है ऐसे वाक्यों के प्रयोग करते समय, इसलिए 67 का आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 68 में। तो 68 में क्या पूछा है? क्वेश्चन 68 कहता है निम्नलिखित वाक्यों के शुद्धाशुद्ध संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। ठीक है, शब्द केवल संकेत मात्र होते हैं, दो दिया है उसकी दृष्टि चित्र पर गड़ी थी। अब आंसर दिया है ऑप्शन ए वाक्य क्रमांक एक शुद्ध है, ऑप्शन बी दिया है वाक्य क्रमांक दो शुद्ध है, ऑप्शन सी है वाक्य क्रमांक एक और दो दोनों अशुद्ध हैं, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, या तो हम केवल कहेंगे या तो हम के मात्र कहेंगे। ठीक है, इस आधार पर पहला वाक्य जो है वो अशुद्ध है, उसकी दृष्टि चित्र पर गड़ी थी, यह वाक्य जो है वो शुद्ध है, इसलिए वाक्य क्रमांक दो जो है वो दोनों जो है वो वाक्य क्रमांक दो शुद्ध है। ठीक है, आगे समझ में, उसकी दृष्टि चित्र पर गड़ी थी या उसकी नज़र चित्र पर पर गड़ी थी, अगर हम इसका प्रयोग करते हैं तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वाक्य क्रमांक दो शुद्ध है। ठीक है, अब आते हैं वन सेवन सिक्सटी नाइन में।
169 का क्वेश्चन कहता है, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। मैं बुधवार के दिन उपवास नहीं करता। शुभ कार्य में हमेशा संकट आते हैं। साधु के दर्शन से मेरा मन गदगद हो गया और देश में अराजकता बढ़ रही है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? पहली बार कि बुधवार यदि कह रहा है तो दिन लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इसी प्रकार साधु के दर्शन से, दर्शन मात्र से होता है। ठीक है, तो ये भी अशुद्ध है। शुभ कार्य में हमेशा विपत्ति आती है, ना कि संकट होते। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी, देश में अराजकता बढ़ रही है, 69 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब हम आते हैं 170 में। तो 170 में कहता है अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। ठीक है, फिर से सेंटेंस से क्वेश्चन पूछा है, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। फूल उसकी सुगंध से महक रहा है। ऑप्शन बी कहता है परीक्षा की मौजूदा प्रणाली में बदलाव होना चाहिए। सी कहता है लड़की ने जोर से हंस दिया। और डी कहता है उन्हें विविध विषयों का ज्ञान है। प्रश्न ने कहा है अशुद्ध वाक्य कौन सा है। ठीक है, तो फूल उसकी सुगंध से महक रहा है नहीं, बल्कि फूल अपनी सुगंध से महक रहा है होना चाहिए। बाकी तीनों वाक्य शुद्ध है, ऑप्शन नंबर ए जो है वो अशुद्ध है। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो अगला क्वेश्चन है 171 के लिए। ठीक है, 171 क्या कहता है? निम्नांकित वाक्य का अशुद्ध, निम्नांकित वाक्य के अशुद्ध यानी त्रुटिपूर्ण हिस्से का चयन करना है। भुगतान करने के लिए उसने जेब में हाथ डाला तो उसमें केवल सौ रुपए मात्र थे। ऑप्शन ए है भुगतान करने के लिए, ये वाक्य तो सही है। उसने जेब में कहा, ये भी सही है। हाथ डाला, ये भी सही है। लेकिन केवल सौ रुपए मात्र थे, तो केवल सौ रुपए थे कहेंगे या मात्र सौ रुपए थे कहेंगे, क्योंकि केवल और मात्र का अर्थ एक ही होता है। इसे त्रुटिपूर्ण जो हिस्सा है वह है ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। 72 क्या कहता है 72 में? वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए कहता है, यह धारणा पुरानी पड़ चुकी है कि स्त्रियां आजीवन पुरुषों के द्वारा संरक्षित होती हैं। वाक्य में जो अशुद्ध जगह है उसे ढूंढना है। यह धारणा पुरानी पड़ चुकी है कि स्त्रियां आजीवन, या ऑप्शन सी पुरुषों के द्वारा संरक्षित होती हैं, या वाक्य त्रुटिहीन है। तो क्या पूरा सेंटेंस गलत है? नहीं। धारणा पुरानी पड़ चुकी है कहता है, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं यह धारणा पुरानी हो चुकी है कि स्त्रियां आजीवन पुरुषों के द्वारा संरक्षित होती हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है 172 के लिए। ठीक है, 172 के बाद आता है 173, ठीक है। और 173 का क्वेश्चन क्या कहता है बेटा? प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में जी तोड़ मेहनत कर वह प्रथम आया, ठीक है। क्या कह रहा है? प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में जी तोड़ मेहनत करके वह प्रथम आया। इस तरह वह, ये जो ब्लैंक दिया है आपका, यहाँ आपको इनमें से सटीक मुहावरे का प्रयोग करना है। ऑप्शन है अंधों में काना राजा बन गया, अपने पैरों पर खड़ा हो गया, अपना हाथ जगन्नाथ हुआ, या डूबते को तिनके का सहारा मिला, ठीक है। तो अपनी मेहनत करके उसने क्या किया, खुद को इतना सक्षम बनाया कि वह अपने पैरों पर खड़ा हो गया। यानी 173 का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। क्लियर। अब आते हैं आगे, 73 के बाद 74, ठीक है। 74 कहता है चुल्लू भर पानी में डूब मरना, ठीक है। चुल्लू भर पानी में डूब मरना, इस मुहावरे का सटीक अर्थ क्या होगा? आंसर दिया है चुल्लू में पानी भरकर आचमन करना, बी है आत्महत्या करना, सी है देवता का जलाभिषेक करना, और डी है लज्जित होना। जब हम किसी व्यक्ति को अपमानित करते हैं या लज्जित करना चाहते हैं तो कहते हैं कि तुमने ऐसी हरकत की है कि तुम्हें तो चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, मतलब कि तुमने इतनी लज्जापूर्ण काम किया कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। 74 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। अब आते हैं आगे, 74 के बाद में हम 75 में आते हैं, ठीक है। 175 में सात चराई सात रंग डारे बैठिन तो एके रंग, इस कहावत का अर्थ होगा सप्त सिंधु, सप्तऋषि, सप्तपदी या इंद्रधनुष। तो देखा जाए तो सप्त सिंधु मतलब सात नदियों का संगम होगा, सप्तऋषि मतलब सात ऋषियों का समूह होगा, सप्तपदी मतलब सात पदों का समूह होगा। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है इंद्रधनुष आना चाहिए, क्योंकि सात चराई सात रंग कह रहे हैं तो सात रंग है, लेकिन अगर सब एक हो जाते हैं तो वह एक दिखाई देता है, मतलब कि अगर वो एक जगह हो तो एक ही रंग दिखाई देता है। तो मुझे लगता है कि इंद्रधनुष होना चाहिए। अब वो आंसर में वो क्या ले रहा है ये बता पाना कठिन है, या तो वो, अ, सप्तऋषि ले सकता है या तो वो आपके लिए सप्तपदी ले सकता है, ठीक है। लेकिन सप्तपदी और सप्त सिंधु इसमें नहीं आ सकते, या तो सप्तऋषि लेगा या इंद्रधनुष लेगा। और जिस तरह से पहेली की तरह पूछा गया तो मुझे लगता है कि इसमें इंद्रधनुष आना चाहिए, ठीक है। तो अब देखते हैं कि व्यापम क्या लेता है। अगला प्रश्न है 176 का, ठीक है। 176 कह रहा है खुशियां मनाना, खुशियां मनाना का समानार्थक मुहावरा, मतलब खुशियां मनाना के अर्थ को बताने वाला निम्न में से कौन सा मुहावरा है? घर में गंगा बहना, घूरे के दिन फिरना, बंदूक छोड़ना या घी के दीपक जलाना। तो जब हम बहुत खुश होते हैं तब घी के दिए जलाते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी है घी के दिए जलाना। ठीक है, अब आते हैं आगे। अगला है 177 के लिए 177 नंबर का प्रश्न क्या कहता है? फिर से इसमें वाक्य से प्रश्न पूछा है। जगह जगह उसने मुहावरा, लोकोक्ति और वर्तनी की तरह वाक्य से प्रश्न पूछा है। और क्या कहा है वाक्य से प्रश्न में कि इनमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है उसका चयन करना है। ऑप्शन नंबर ए कहता है रविवार के दिन कोई स्कूल नहीं जाता। बी कहता है मैं रविवार के दिन स्कूल नहीं जाऊंगा। सी कहता है मैं रविवार को स्कूल नहीं जाता। और डी कहता है रविवार के दिन स्कूल नहीं खुलता। चूंकि रविवार कहकर खुद एक दिन के नाम को वो संबोधित कर रहा है, इसलिए हर जगह इस तरह यहाँ पर दिन लगाने की आवश्यकता नहीं है। इसलिए ऑप्शन नंबर सी कि मैं रविवार को स्कूल नहीं जाता, ये इस 177 का राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब आते हैं 178 में। तो 178 क्या कह रहा है? 178 का क्वेश्चन कह रहा है आपका कि निम्न में से सही शब्द रूप चुनिए। ठीक है, यहाँ शब्द दिया है तो कौन सा शब्द रूप सही है? सकुशल पूर्वक सही है कि कुशलता पूर्वक सही है कि सकुशल सही है कि उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ध्यान रखने वाली बात है, जब हम किसी शब्द की विशेषता बताते हैं तब वहाँ पर हम कुछ प्रत्यय शब्द का और उपसर्गों का प्रयोग जो है आवश्यकता के अनुसार उपसर्गों का, लेकिन अधिकांश हम प्रत्यय का प्रयोग जो है वो करते हैं। अपने आप में देखिए सकुशल कह रहा है तो कुशल में स लगाने से उसकी उपयोगिता वैसे ही जाहिर हो रही है, तो पूर्वक लगाने की आवश्यकता नहीं है। सकुशलता पूर्वक कह रहा है, यह भी अशुद्ध है। लेकिन यदि हम सकुशल कहें, मतलब कि 78 का आंसर यदि हम कहें शुद्ध वर्तनी या सही शब्द कौन सा है, तो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर सी सकुशल। मैं सकुशल वहाँ पर पहुँच गया, मैं यहाँ कुशल पूर्वक हूँ कहेगा, लेकिन सकुशल कहेगा तो पूर्वक शब्द की आवश्यकता वहाँ पर नहीं होगी। क्लियर हो गई चीज़ें। अब आते हैं आगे। आगे है हमारे लिए 79। ठीक है, 79 में क्या पूछा है? मेरी पढ़ाई में बहुत नुकसान हो रहा है, वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है। जब मैंने आपको वाक्य शुद्धिकरण बताया था तब मैंने बताया था कि वाक्य शुद्धिकरण में तमाम प्रकार के मिस्टेक होते हैं।
पंक्चुएशन टाइमिंग की भी जो वहाँ पर इस पर जो यूज़ है उसके अकॉर्डिंग भी मिस्टेक होती है, according to noun, pronoun, verb, adverb, यहाँ तक कि आपका एडजेक्टिव, साथ में आपका टेंस के अकॉर्डिंग, कभी-कभी वहाँ नंबर्स और जेंडर के अकॉर्डिंग और इन्फ्लेक्शन यानी कि कारक रचनाओं के अनुसार भी वाक्य में त्रुटि देखने को मिलती है। ठीक है, उपसर्ग प्रत्यय के प्रयोग से भी वाक्य अशुद्ध हो जाते हैं, जैसे कि अभी तक कुशलता पूर्वक है ना, सकुशलता पूर्वक, ऐसे शब्दों से भी वाक्य की और शब्दों की अशुद्धि होती है। तो प्रश्न कह रहा है मेरी पढ़ाई में बहुत नुकसान हो रहा है, नहीं। क्या संज्ञा संबंधी है? नहीं। मेरी कह रहा है तो यहाँ पर संज्ञा का सवाल ही नहीं उठ रहा है। क्या क्रिया संबंधी है? नुकसान हो रहा है कह रहा है तो नुकसान होना पुल्लिंग शब्द के अनुसार ठीक है। विशेषण संबंधी नहीं, जबकि यहाँ पर विभक्ति संबंधी मतलब डी। मेरी पढ़ाई में नहीं बल्कि मेरी पढ़ाई का बहुत नुकसान हो रहा है होना चाहिए। ठीक है, तो 179 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ओके, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। 179 के बाद 80, 180, 20 प्रश्न और फिर आपका खत्म। ठीक है, निश्चयात्मक अर्थ में सही वाक्य है। वाक्य में अगर हम बोले ना, जब हम कहीं पर निपात का प्रयोग करते, मैंने बताया था निपात जहाँ जो कहीं भी अचानक गिर पड़े। वाक्य में विशेष बल देने के लिए यदि हम किसी शब्द का प्रयोग करते हैं तो उसे निपात कहते हैं। ये निपात में स्वीकारात्मक है, नकारात्मक है, प्रश्न है, विस्मय है, है ना। ये सारे भाव मैंने बताए थे ना बेटा आपको। अगर आपने ध्यान से सुना होगा या पढ़ा होगा तो आपको सारी चीज़ें मालूम होंगी। यहाँ दिए चार तरह के वाक्य कि रमेश रोटी भी खाता है, ठीक है, रमेश रोटी खाता है, रमेश रोटी ही खाता है, रमेश रोटी खाता है भी। तो पहला को देखते हैं, रमेश रोटी भी खाता है, मतलब रोटी भी खाता है, इसके साथ साथ वो दूसरी चीज़ें खाता है, तो कोई बल है क्या? नहीं। रमेश रोटी खाता है, सिंपल सी बात कि रमेश रोटी खाता है, एक साधारण से क्रिया का वाक्य है। रमेश रोटी खाता है भी, अब यहाँ पर संभावना रमेश रोटी खाता है भी कि नहीं, इस तरह का भाव है। लेकिन निश्चय कब है कि रमेश रोटी ही खाता है और कुछ नहीं खाता। ठीक है, तो निश्चयात्मक अर्थ में सही वाक्य है ऑप्शन नंबर सी, रमेश रोटी ही खाता है। क्लियर। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो है 182, एक सौ एक, सॉरी, 181। अब यहाँ पर फिर से प्रश्न दिया है, मुहावरे का स्वतंत्र प्रयोग नहीं किया जा सकता, उसे किसी वाक्य का अंग बनना पड़ता है। उक्त कथन के लिए वाक्य में कौन सा सही है? कथन अंशतः सही है, कथन पूर्णतः सही है, कथन पूर्णतः गलत है, उपयुक्त सभी गलत है। जब मैंने आपको मुहावरा बताना शुरू किया था तभी मैंने बताया था कि मुहावरा एक वाक्यांश होता है, इसका स्वतंत्र प्रयोग नहीं किया जा सकता, इसे किसी वाक्य के भीतर प्रयोग किया जाना अति अनिवार्य होता है, क्योंकि वाक्य से हटा दिए जाने पर इसका प्रभाव जो है वो समाप्त हो जाता है। इसलिए जहां दिया है कि मुहावरे का स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता, सही है। किसी वाक्य का अंग बनना पड़ता है, सही है, मतलब कतः पूर्णतः सत्य है। ऑप्शन नंबर बी आपका 181 का आंसर होगा। क्लियर। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या कहता है 82 के लिए कि अंधे के आगे रोए अपना दीदा खोए, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है? जहां कोई व्यवस्था या न्याय नहीं हो, एकाधिक दुर्गुण होना, अयोग्य व्यक्ति के सामने अपनी बात रखना, अपनी वस्तु खराब होने पर देखने वाले को दोष देना। तो यहाँ दो तरह के हैं, या तो वो ले सकता है जहाँ कोई व्यवस्था या न्याय नहीं हो, यानी कि जब आप किसी व्यक्ति के पास अपनी बात रख रहे हो परंतु वह व्यक्ति आपकी बातों को अनसुना कर रहा है, यानी कि आपकी बातों से उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इस अर्थ को लेने पर ऑप्शन नंबर ए आना चाहिए, ठीक है। लेकिन अंधे के आगे रोए अपना दीदा खोए कह रहा है, तो अयोग्य व्यक्ति के सामने अपनी बात रखना भी इसका आंसर जो है वो हो सकता है। तो ऑप्शन ए और सी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है। अब देखते हैं कि व्यापम इसका आंसर क्या लेता है, ठीक है। तो आते हैं आगे, यानी कि मेरे अनुसार यहाँ दो तीन प्रश्नों में थोड़ा सा एक पेचीदा मामला देखने को मिला है कि ऑप्शन गलत है या ऑप्शन अलग हैं। जहाँ पर अशुद्धि वाली शुद्धि वाली बात हुई थी वहाँ पर भी आपने देखा होगा कि वहाँ पर जो द्वारका है वो शुद्ध है, लेकिन अगर हम अशुद्ध की बात करें तो कैलाश भी अशुद्ध है, इसलिए द्वारका शुद्ध है। इसी तरह दो तीन प्रश्न और मैंने बताया था जहाँ पर डाउट लग रहा था कि ये हो सकता है या ये हो सकता है। अब देखने वाली बात है कि उनमें से वो व्यापम जो है वो कौन सा आंसर लेता है। अब है आपका ऑप्शन नंबर 82 क्वेश्चन नंबर, अंधे के आगे रोए अपना दीदा खोए का ऑप्शन सी या ए दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है। तो अब आते हैं आगे 183 में। 183 ये भी मैंने आपको बताया था, अगर आपने बहुत ध्यान से मेरी क्लास अटेंड की होगी तो जिस बच्चे ने बहुत ध्यान से अटेंड किया होगा वो समझ सकता है कि मैंने कोई चीज़ भी आपकी बेफिजुल नहीं बताई थी। मैंने पहले ही बताया था मुहावरा शब्द जो है यह भारतवर्ष का नहीं है, मुहावरा शब्द जो है यह अरबी शब्द है, हम इसे वाग्धारा कहते हैं, हम इसे मुहावरा या वाग्धारा कहते हैं, जो अरबी शब्द मुहाविरा का एक प्रचलित रूप भारत में प्रयोग किया जाता है। तो मुहावरा शब्द का मूल रूप मुहाविरा है और मुहाविरा मूलतः अरबी भाषा यानी ऑप्शन नंबर ए का आंसर है। क्लियर हो गई चीज़ें। अब आते हैं आगे 84 क्वेश्चन नंबर 84, आँच ना आना। अगर कहता है आँच ना आना, जले पर नमक छिड़कना, सिर धुनना, इन तीनों में लोकोक्ति नहीं है। मतलब कि ये तीन जो ऑप्शन दिए हैं इस तीन ऑप्शन में पूछा है कि तीन ऑप्शन में से कौन सा ऐसा है जो लोकोक्ति नहीं है। तो लोक उक्त बातों को लोकोक्ति कहा जाता है, इसे कहावत और छत्तीसगढ़ी में हाना के नाम से पुकारा जाता है। ठीक है, किसी अनुभव पर, चरम सत्य पर, यथार्थ पर आधारित होते हैं। इसके पीछे कोई घटनाक्रम, कोई कहानी या कोई उपदेश छुपा होता है। ठीक है, ये वाक्यांश नहीं होते, संपूर्ण कथन होते हैं। तो यहाँ पर देखने वाली बात है कि आँच ना आना कह रहा है तो एक लाक्षणिक अर्थ दे रहा है, तो मुझे कुछ भी कर लो, मुझ पर कोई आँच नहीं आने दूंगा। ठीक है, इसी तरह जले पर नमक छिड़कना कहते हैं तो यह भी मुहावरा है। सिर धुनना कहते हैं तो यह भी मुहावरा है। यानी कि आँच ना आना, जले पर नमक छिड़कना, सिर धुनना, उपयुक्त तीनों जो है, उपयुक्त तीनों जो है वो लोकोक्ति नहीं है, बल्कि तीनों के तीनों जो है वो हमारे लिए मुहावरा है। क्लियर? ठीक, अब आते हैं आगे। Option number 85, question sorry question number 185, निम्नलिखित में से संयुक्त स्वर है। ठीक है, संयुक्त स्वर मैंने बताया था, रचना या बनावट के आधार पर स्वर में मैंने बताया था मूल स्वर जिसे हम स्वतंत्र स्वर बोलते हैं, जो है अ, ई, उ और ऋषि का री। लेकिन दो स्वरों से मिलकर बने हुए स्वरों को सब हम कहते हैं आपके ऐसे स्वर जो संयुक्त है। ठीक है, या हम उसे यौगिक भी कह सकते हैं। इसमें गुण स्वर संधि की प्रक्रिया वाले और आपके अयादि स्वर संधि की, सॉरी गुण स्वर संधि वृद्धि संधि की प्रक्रिया से, तो देखा जाए तो अ और ई से मिलकर बना है ए, ठीक है, इसी तरह अ और उ से मिलकर बना है ओ, इसी तरह अ और ए से मिलकर बना है आपका ए। मतलब कि अ ई गुण से, अ उ ओ से, ये दोनों गुण स्वर संधि से मिलकर बने हैं और ये वृद्धि स्वर संधि की प्रक्रिया से निर्मित वर्ण है। कुल मिलाकर उपयुक्त सभी जो हैं वो संयुक्त स्वर है। दो स्वरों के योग से मिलकर बने हुए स्वरों को संयुक्त स्वर कहते हैं। क्लियर हो गई चीजें। इसी संयुक्त स्वर में यदि हम आम का आ, इख का ई और ऊन का ऊ कहें, जो दीर्घ स्वर संधि की प्रक्रिया से बने हैं, तो सजातीय और विजातीय स्वरों के मेल से यदि कोई वर्ण संयुक्त होकर नए वर्ण बनाते हैं तो वहां पर हमारे लिए दीर्घ का निर्माण से, गुण के निर्माण से और वृद्धि के निर्माण से बनने वाले वर्णों को संयुक्त स्वर कहा जाता है। इसलिए 85 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सभी। क्लियर हो गई चीजें? ठीक है, अब आते हैं आगे 86 में। अच्छा, 86 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 86 कहता है 186 निम्नलिखित में महाप्राण व्यंजन। ठीक है, महाप्राण।
तो स्वर तंत्रिकाओं और श्वास वायु के आधार पर ऑफ द, हम कह सकते हैं on the basis of external effort, यानी कि बाह्य प्रयत्न के आधार पर अल्प प्राण, महाप्राण और घोष और अघोष दो वर्ण आपके चार प्रकार के और व्यंजन पाए जाते हैं। यहाँ पूछा है महाप्राण। महा का मतलब होता है जिस वर्ण का उच्चारण करते समय मुंह से निकलने वाली हवा ज़्यादा मात्रा में होती है वहाँ महाप्राण वर्ण होता है। और महाप्राण वर्ण का एक सूत्र मैंने बताया था कि जहाँ किसी भी वर्ग का पहला वर्ण और दूसरा वर्ण, ठीक है, किसी भी वर्ग का, सॉरी, किसी भी वर्ग का दूसरा और तीसरा, ठीक है, चौथा, तो किसी भी वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण, यानी कि आपका आ, किसी भी वर्ग का, जैसे कह रहे हैं आपका क, ख, ग, घ, अंगा, ठीक है, इस सिचुएशन में ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवा वर्ण है। तो किसी भी वर्ग का दूसरा वर्ण, ठीक है, किसी भी वर्ग का चौथा वर्ण, साथ में आपका विसर्ग, ठीक है, साथ में आपका विसर्ग और आपका ऊष्म वर्ण जो होते हैं वो महाप्राण वर्ण होते हैं। प्रश्न ने ये पूछा है कि निम्नलिखित में से महाप्राण व्यंजन नहीं है, तो क, ख, ग, घ ये चौथा वर्ण है इसलिए महाप्राण है। झ, च, छ, ज, झ ये भी चौथा वर्ण है इसलिए महाप्राण है। ट, ठ कहता है दूसरा वर्ण है इसलिए ये भी महाप्राण है। लेकिन प कहता है तो प वर्ग में प जो है पहला वर्ण है, तो प जो है वो अल्प प्राण वर्ण है, इसलिए प्रश्न के अनुसार ऑप्शन नंबर सी जो प है वो महाप्राण व्यंजन नहीं है। क्लियर हो गई चीजें, ठीक है। अब आते हैं आगे 187, 187 में क्या कहता है, निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द है पक्षी, बटेर, नेत्र और गन्ना। जब मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल कि वे शब्द जो पुरुष जाति का बोध कराए वो पुल्लिंग है, स्त्री जाति का बोध कराने वाला स्त्रीलिंग है। हिंदी भाषा में केवल दो प्रकार के लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। परंतु हिंदी में संस्कृत के तमाम प्रकार के शब्दों का प्रयोग इस किया जाता है, इसलिए संस्कृत के जो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग हैं, यहाँ भी पुल्लिंग स्त्रीलिंग है, लेकिन संस्कृत में पाया जाने वाला नपुंसकलिंग आवश्यकता के अनुसार तत्सम से तद्भव परिवर्तन करके आवश्यकता के अनुसार पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में बांट दिया जाता है। कुछ शब्द ऐसे हैं जो पुल्लिंग में भी पुर, आपके संस्कृत में भी पुल्लिंग है तो हिंदी में भी पुल्लिंग है। जैसे कि नेत्र हमारे लिए पुल्लिंग शब्द है, नेत्र का नयन कहेंगे तो पुल्लिंग है, लेकिन अगर वो चक्षु से आंख हो जाएगी तब वो स्त्रीलिंग हो जाता है। दूसरी बात, जब मैंने आपको यहाँ बताया था कुछ जीव जंतु में स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का निर्णय करना मुश्किल होता है तो विज्ञान की भाषा में एक लिंगीय जीव होता है जहाँ नर और मादा लगाते हैं। ऐसी सिचुएशन में पक्षी जो है वो शब्द, पक्षी शब्द हमेशा पुल्लिंग की श्रेणी में आता है। अगली बात, गन्ना इख को कहते हैं, इक्षु, इख से गन्ना है वो पुल्लिंग शब्द है। लेकिन जो बटेर कहते हैं, तीतर, चील, बटेर यदि हम कहते हैं, है ना, तो बटेर शब्द जो है वो स्त्रीलिंग है। तो निम्नांकित में से स्त्रीलिंग शब्द है ऑप्शन नंबर बी बटेर। क्लियर हो गई चीजें। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 188 में, ठीक है, ठीक है। तो 188 क्या प्रश्न पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से एक वचन बहुवचन का सही युग्म नहीं है। मतलब एक साइड एक वचन दिया है और उसके बगल में उसका बहुवचन दिया है, तो कौन सा ऐसा है जो एक वचन बहुवचन में सही नहीं है? गौ से गौएं हो जाती हैं बहुवचन में, चौबे एक वचन है तो चौबे से चौबे नहीं होगा, वो एक वचन है तो एक वचन में ही होगा, ठीक है। अगली बात, बीघा है तो बीघे में बदल सकता है, मेरे पास 10 बीघा जमीन है तो 15 बीघे मैंने बेच दिए, ये हो सकता है। लेकिन नदी से बहुवचन में नदियाँ होती हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी एक वचन बहुवचन का सही युग्म नहीं है। क्लियर हो गई चीज़ें, ठीक है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है 189 के लिए, ठीक है। 189 क्या कह रहा है कि य र ल व व्यंजनों को क्या कहा जाता है। तो जब मैंने आपको व्यंजन वर्णमाला समझाई थी तो सेमी वॉवेल्स के नाम से अंतस्थ व्यंजनों को कहा जाता है। य र ल व जो होते हैं अंतस्थ व्यंजन जो है हमारा, जो यण स्वर संधि की प्रक्रिया से बनकर आया है, इसलिए इस अंतस्थ व्यंजन को यण का गण भी कहा जाता है, क्योंकि ई और अ से बना हमारे लिए य, ठीक है। इसी तरह री धन अ से बना हमारे लिए र, संस्कृत के वर्णमाला के अनुसार री धन अ से बना हमारे लिए ल, ठीक है। और इसी तरह उ धन अ से हमारे लिए बना उ, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि यण स्वर संधि की प्रक्रिया से निर्मित वे वर्ण जो स्वरों की सहायता से व्यंजन का निर्माण कर रहे हैं, तो स्वर और व्यंजन के मध्य का जो वर्ण होता है उसे अंतःस्थ व्यंजन कहा जाता है। तो य र ल व व्यंजनों को ऑप्शन नंबर बी अंतःस्थ व्यंजन कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं आगे।
अब है 190 के लिए क्वेश्चन, ठीक है। हम्म, ये कह रहा है कि बड़ा आ, बड़ा ई, बड़ा उ, बड़ा ए, ओखली का ओ, औरत का ओ, सब में समानता का आधार क्या है? क्या ये सभी प्लुत स्वर हैं? तो प्लुत स्वर क्या होते हैं? जिस वर्ण के उच्चारण में दुगना से तीन गुना समय ज़्यादा लगता है, जिसको हिंदी के तीन के अनुसार दर्शाया जाता है। क्योंकि हिंदी के देवनागरी में पंडित बाबूलाल चतुर्वेदी का पंचांग देखेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, इसी तरह छः, सात, आठ, नौ को दो रूप में लिखा जाता है और ये हो गया हमारे लिए दस। तो तीन गुना समय ज़्यादा लेता है तो प्लुत स्वर है, ठीक है। इसी तरह ह्रस्व यानी कि शॉर्ट वावेल्स क्या होते हैं? वेरी लॉन्ग वावेल्स और यह शॉर्ट वावेल्स जिसके अल्प मतलब प्रयोग उच्चारण में बहुत कम समय लगता है। अनुस्वर तो आपके अनुस्वर होते हैं, अंगूर का अम को अनुस्वर कहते हैं। तो ये सभी हमारे लिए दीर्घ स्वर हैं, ठीक है। जब हम दो अ को मिलाते हैं तो दीर्घ होकर आ बनता है, ठीक है। इसी तरह जब हम दो ई को मिलाते हैं तो दीर्घ होकर बड़ा ई बनता है। दो छोटे ऊ से बड़ा ऊ, दो ए से अ और ए से मिलकर ए हो जाता है, मतलब वृद्धि हो जाती है। अ और ऊ से ओ होता है। और अ की बात करें तो समानता का आधार ये है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं दीर्घ का इस्तेमाल है, इसलिए न तो ये प्लुत स्वर है, न ह्रस्व स्वर है, न अनुस्वर है। तो ऑप्शन नंबर बी आएगा, जो है आपके ये सारे वर्ण जो हैं वो हमारे लिए दीर्घ स्वर की मात्रा है, ठीक है। अब आते हैं अगले प्रश्न में, 91, क्वेश्चन नंबर 191। और 191 में क्या कह रहा है? 191 कह रहा है प्रश्न के निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, ठीक है। द्वंद्व समास में दो पदों के बीच योजक चिन्ह यानी हाइफन का प्रयोग किया जाना चाहिए, बिल्कुल ठीक है, करना चाहिए। स्वरों की सहायता से उच्चारित वर्णों को व्यंजन कहते हैं, हाँ जी, इसे व्यंजन कहा जाता है। उच्चारण में अनुनासिकता को व्यक्त करने के लिए आवश्यकता के अनुसार चंद्र बिंदु का प्रयोग किया जाना चाहिए। जी हाँ, हम जब आँख कहते हैं, महंत के अलावा यदि हम कहते हैं पाखंड तो अनुस्वर है, लेकिन आवश्यकता के अनुसार हम देखें चांद कहने पर तो चंद्र बिंदु का प्रयोग अनुस्वर के तौर पर किया जाता है। अगला कह रहा है, इसी में ऑप्शन कह रहा है ऑप्शन नंबर डी कि संज्ञा शब्दों के साथ कारक चिन्ह को जोड़कर लिखा जाता है। नहीं, संज्ञा शब्दों के साथ कारक चिन्ह को दूर लिखा जाता है। मैंने वाक्य शुद्धिकरण के समय बताया था, जब संज्ञा शब्द है जैसे राम ने, तब संज्ञा शब्द के साथ कारक चिन्ह दूर लिखा जाएगा, लेकिन यदि वही सर्वनामिक शब्द है मैं, तो कारक चिन्ह उनके साथ जोड़ दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी है जो वाक्य जो है वो सही नहीं है, ठीक है। तो आते हैं आगे, अगला है प्रश्न कौन सा, 192, ठीक है, 192 में क्या कहता है? खड़ी पाई वाले व्यंजन। अच्छा, अब खड़ी पाई वाला व्यंजन क्या है? खड़ी पाई वाले व्यंजन को संयुक्त रूप से उनकी खड़ी पाई को हटाकर बनाए जाते हैं, ठीक है। इस नियम का सटीक उदाहरण क्या है? ऑप्शन दिया है उचक्का, बुढ़ा, लट्टू या ख्याति। खड़ी पाई कहाँ होती? खड़ी पाई होती है ऐसी। ये खड़ी पाई क में भी है, ख में भी है, तो क्या क में खड़ी पाई है? नहीं। क में एक शुंडिका है जिसे फलक कहते हैं, ठीक है। तो जब हम इसको आधा अक्षर में लिखेंगे तो फलक जो है वो टूट जाता है, फलक जो है वो टूट जाता है। इसी तरह डमरू का ड को आधे अक्षर में बदल पाना ही संभव नहीं है। इसी तरह टमाटर के ट को भी आधे अक्षर में बदल पाना संभव नहीं है। तो गोल घुंटी वाले या फलक वाले वर्णाक्षरों में वह गोल घुंटी संभव हो तो हलंत में लिखा जाएगा, जैसे कि ट और ड, और जिसका फलक को काटा जा सकता है जैसे कि फल का फ कहते हैं, इसको भी हम फ लिख सकते हैं। इसी तरह हम क लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन खड़ी पाई देखा जाए तो खरगोश के ख में एक खड़ी पाई है, है ना। तो जब हम खरगोश के ख को बात करते हैं तो खड़ी पाई को हटा दिया जाता है, इसलिए जब ख्याति लिखा जाता है तो इस रूप में खड़ी पाई को हटाकर लिखा जाता है। तो 92 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ख्याति में खड़ी पाई को हटाकर वहां पर वर्णाक्षर को संयुक्त किया गया। क्लियर। अब आते हैं आगे 93, क्वेश्चन नंबर 93। हम्म क्वेश्चन नंबर 93 कहता है सार्थक शब्दों का व्यवस्थित समूह जिससे कोई सम्यक अर्थ प्रकट होता है वो कहलाता है। ऑप्शन ए है शब्दावली, ऑप्शन बी है शब्द समूह, ऑप्शन सी है वाक्य और ऑप्शन डी है शब्द समुच्चय। ठीक है, तो शब्दावली किसे कहते हैं? जहां शब्दों का एक क्रम होता है, जैसे दीपों की आवली होती है, क्रम होता है, उसे शब्दावली कहते हैं, दीपावली की तरह। दूसरा शब्द समूह, शब्दों का समूह जो होता है वो किसी भी रूप में देखा जाए तो एक पूर्ण रूप में नहीं होता जिससे किसी अर्थ की प्रस्तुतिकरण हो। ठीक है, शब्द समुच्चय, समुच्चय का मतलब होता है युग्म, ऐसा कहने से भी अर्थ स्पष्ट नहीं होता, वाक्यांश ही स्पष्ट होते हैं, माता पिता कहने से माता और पिता। ठीक है, उसी तरह सार्थक शब्द, सार्थक यानी ऐसा शब्द जो किसी अर्थ को प्रदर्शित करता है, तो सार्थक शब्दों का एक व्यवस्थित समूह होता है जिससे एक उत्कृष्ट अर्थ प्रकट होता है, उसे वाक्य कहते हैं। तो सार्थक शब्द के समूह को वाक्य कहा जाता है। ठीक है, तो जहां पर वाक्य की बात कर रहे हैं, वाक्य भाषा की संपूर्ण इकाई होती है, जहां शब्दों का एक व्यवस्थित समूह होता है जिससे एक निश्चित अर्थ की प्राप्ति होती है। हो गया, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 94 में, 194 में तो 194 क्या कह रहा है? 194, ठीक है, ये कह रहा है भारतीय टीम के कप्तान सचिन तेंदुलकर ने, भारतीय टीम के कप्तान सचिन तेंदुलकर ने जोरदार छक्का मारा। इस वाक्य में विधेय की पहचान कीजिए। ऑप्शन नंबर ए है भारतीय टीम के कप्तान, ऑप्शन नंबर बी है सचिन तेंदुलकर, सी है जोरदार और डी है छक्का मारा। तो ध्यान रखिएगा कि ये कैसे पहचानेंगे कि उद्देश्य कौन है और विधेय कौन है, ठीक है। तो जहां किसी वाक्य में जिसके विषय में बात की जा रही है उसे सब्जेक्ट यानी उद्देश्य यानी कि कर्ता कहते हैं। तो यहाँ पर कह रहा है कि भारतीय टीम का कप्तान है सचिन तेंदुलकर, भारतीय टीम का कप्तान है सचिन तेंदुलकर, तो ये हमारे लिए कर्ता हुआ। उसके द्वारा किया गया कार्य है उसका विधेय, ठीक है। तो यहाँ पर जोरदार छक्का मारा कह रहा है, तो छक्का मारना मतलब कि जब किसी कर्ता के कार्य का विस्तार दिया जाता है तो उसे विधेय कहा जाता है। तो इसके अनुसार ऑप्शन नंबर डी होगा आपका छक्का मारना, जो उसका विधेय है, जो उसके कार्य का विस्तार है, ठीक है। आगे समझ में? ठीक। अब यहाँ पर जोरदार क्यों नहीं होगा कि जोरदार जो शब्द है वो क्रिया विशेषण है। क्रिया है मारना, क्रिया है मारना, और क्या मारा उसने? छक्का मारा। तो ये मारना मतलब क्रिया का विस्तार ही उसका विधेय होता है, इसलिए छक्का मारा जो है वो आपका यहाँ पर होगा इस वाक्य का विधेय। तो 94 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब आते हैं 95 में, क्वेश्चन नंबर 195 में। क्वेश्चन नंबर 195 कहता है अच्छा अब तुम घर जाओ, अच्छा अब तुम घर जाओ, अर्थ की दृष्टि से किस प्रकार का वाक्य है? क्या वो विधानार्थक है, क्या वो आज्ञार्थक है, इच्छार्थक या संकेतार्थक है, ठीक है। अब देखिए तो विधानार्थक क्या होता है? जहां वक्ता के द्वारा वाक्य में किसी कार्य का करना होना पाया जाए तो वो विधिवाचक, विधानार्थक, विध्यर्थक या विधि सूचक यानी कि अफर्टिव या असर्टिव सेंटेंस से पॉजिटिव सेंटेंस कहलाता है, ठीक है। जब किसी वक्ता की स्वयं की इच्छा, शुभकामना, आशीष जैसी बातों का बोध हो तो इच्छार्थक। अब आप बोलोगे कि मेरी इच्छा है कि वो घर चला जाए, नहीं। दूसरी बात संकेतार्थक, जहां किसी वाक्य में एक क्रिया पर दूसरी क्रिया आश्रित होती है जो संकेत देता है तो उसे संकेतार्थक कहते हैं। लेकिन जब किसी को हम आज्ञा देते हैं, अब क्या कह रहे हैं, अच्छा अब तुम घर जाओ, मतलब हम उसे क्या दे रहे हैं, आज्ञा दे रहे हैं, तो उसे हम कहते हैं आज्ञार्थक वाक्य, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब 95 के बाद आता है क्वेश्चन नंबर 196।
तो 196 में क्या पूछा है? 196 कहता है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि 15 अगस्त 1947 को भारत का अपनी नियति से साक्षात्कार हो रहा था। यह किस प्रकार का वाक्य है? क्या यह साधारण वाक्य है? क्या यह मिश्र या मिश्रित वाक्य है? क्या यह संयुक्त वाक्य है? या इनमें से कोई नहीं? तो सरल वाक्य क्या होते हैं? जब किसी वाक्य में एक या उससे ज़्यादा उद्देश्य तो हो परंतु विधेय भी एक हो, तो एक या उससे ज़्यादा उद्देश्य परंतु विधेय एक हो, सरल या साधारण वाक्य। जहां एक वाक्य पर दूसरा वाक्य निर्भर हो तो वहां होता है मिश्र वाक्य। जहां सरल या मिश्र वाक्य संयोजक शब्दों से जुड़ा हो वहां होता है हमारे लिए संयुक्त वाक्य। इन्होंने क्या कहा, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत अपनी नीति से साक्षात्कार हो रहा है। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, क्या कहा था कि भारत का अपनी नियति से साक्षात्कार हो रहा था। तो एक सेंटेंस पर दूसरा सेंटेंस क्या कर रहा है, डिपेंड कर रहा है। सो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, मिश्र या मिश्रित वाक्य। जहां एक वाक्य पर दूसरा वाक्य निर्भर हो वहां मिश्र या मिश्रित वाक्य होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी। अब आते हैं 197 में। 197 का क्वेश्चन क्या कहता है, नीचे दिए गए शब्दों में एक शब्द अग्नि का पर्यायवाची है। फिर से पर्यायवाची से शब्द पूछा, ठीक है, तो ऑप्शन दिया है क्षिति, ऑप्शन बी है दामिनी, ऑप्शन सी है जुन्हाई और ऑप्शन डी है कृषाणु। क्षिति यानी हम कहें तो हम कह सकते हैं क्षिति की तरह जो होता है, ठीक है, क्षिति या क्षय होता है, नष्ट होता है। दामिनी बिजली को कहते हैं, जुन्हाई पुराने को कहा जाता है, ठीक है, लेकिन कृषाणु ऑप्शन नंबर डी अग्नि का पर्यायवाची शब्द माना जाता है। ठीक है, आगे समझ में। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में 98 में। ठीक है, तो 98 क्या कहता है, हाँ 98 में कहा है कि नीचे दिए गए शब्द में प्राचीन शब्द का विलोम शब्द चुनिए। विलोम के लिए मैंने बार बार बताया था कि जिस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे वैसा उसका उत्तर लिखा जाता है। यहाँ दिया है प्राचीन, ठीक है, तो प्राचीन का हमारे लिए उत्तर होना चाहिए नवीन, क्योंकि नूतन का होता है पुरातन, आदि का होता है अंत्य और पौवार्त्य कहता है तो पौवार्त्य का होता है हमारे लिए पाश्चात्य। आ रहा समझ में? तो पाश्चात्य कहता है मतलब कि पुराना, पौवार्त्य कहता है मतलब कि नया। तो नूतन का पुरातन होगा, नवीन का होना चाहिए प्राचीन, तो प्राचीन का नवीन होना चाहिए, पर यहाँ पर किसी प्रकार का ऑप्शन नवीन के नाम से नहीं दिया। तो इस स्थिति में प्राचीन कह रहा है तो प्राचीन का नवीन होना चाहिए या फिर अर्वाचीन होना चाहिए। कभी किसी वाक्य के नकारात्मक नहीं मिलते हैं तो नकारात्मक उपसर्ग लगाकर भी विलोम शब्द निर्मित किए जा सकते हैं, इसलिए प्राचीन का विलोम शब्द अर्वाचीन या नवीन होगा, ठीक है। यहाँ नवीन नहीं दिया है इसलिए अर्वाचीन को लिखेंगे। पौर्वात्य का होगा आपका पाश्चात्य, आदि का होगा अंत्य, और इसी तरह देखा जाए तो पुरातन का होगा नूतन, ठीक है। अब आते हैं दो क्वेश्चन और बचते हैं, क्वेश्चन नंबर 199, ठीक है। 199 में क्या कहता है? 199, 199 कहता है निम्नलिखित में से खर शब्द के विभिन्न अर्थों का द्योतक शब्द में कौन सा शब्द नहीं है। जब मैंने आपको अनेकार्थिक बताया था, अनेकार्थी मतलब कुछ शब्द ऐसे हैं जो प्रयोग के अनुसार, प्रसंग के अनुसार अलग प्रकार के अर्थ में प्रस्तुत होते हैं। One word with different type of meaning, यानी कि अनेक अर्थ प्रस्तुत करने वाला। तो यहाँ दिया है खर शब्द, ठीक है, खर शब्द, खर शब्द के अनेक अर्थ ही कौन है? तो खर गधा को भी कहा जाता है, जब वो तीखा होता है, खारा तीक्ष्ण को भी कहा जाता है, बगुला को भी खर कहा जाता है। लेकिन जो बाण है उसे खर नहीं बल्कि सर कहा जाता है, सर यानी कि शक्कर का श और र कहा जाता है। इसलिए 99 का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। और लास्ट वन क्वेश्चन 200 के लिए क्या पूछा है? लास्ट वन क्वेश्चन पूछा है ऋत्य शब्द का क्या अर्थ है? तो आपको बता दूं, ऋत का मतलब होता है सत्य, ऋत का मतलब होता है सत्य, ठीक है। तो मैंने एक पुस्तक में पढ़ा कि ऋत था तभी इस सृष्टि की रचना हुई, मतलब कि सत्य से ही इस सृष्टि का संचार हुआ, तो एक प्रकार से कल्याण हुआ जीव जंतुओं का। इस तरह उसका पृथ्वी का उद्भव हुआ, अभी जो उदय हुआ, अभ्युदय हुआ। और निंदा यदि देखा जाए तो शब्द का अर्थ है निंदा। जब हम किसी की बुराई करते हैं निंदा, तो निंदा का हम एक नकारात्मक शब्द हमेशा लेते हैं बुराई, लेकिन निंदा के पीछे हम कभी-कभी उस व्यक्ति की सच्चाई को भी बुराई के तौर पर प्रस्तुत करते हैं। तो मेरे नज़रिए से 200 का आंसर ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। अब इसमें भी थोड़ा सा मैं खुद कंफ्यूज हो जाऊंगी कि अगर वो व्यापम इसमें से कौन सा आंसर लेता है। चूंकि रीति कह रहा है तो रीति अगर कहता है इस रीति को कहता है, है ना, ध्यान रखेंगे। अगर इस रीति को कहता है तो ये नियम है, जो रीतिवाचक क्रिया विशेषण होता है, जो रीति काल है जहाँ कवियों ने पुरानी रीति के अनुसार उसका पालन किया, तो ये रीति नियम को कहा जाता है, कायदा ढंग को कहा जाता है। लेकिन ऋत का मतलब सत्य होता है। हम ऊ की मात्रा लगाते तो ऋतु होकर मौसम हो जाता है। तो यदि ऋत का अर्थ सत्यता से लेता है तो रीति का अर्थ सत्यता से ही कल्याण प्राप्त होता है, सत्यता से ही अच्छी बातों का उद्भव होता है, और सत्यता ही ऐसा है जो किसी के निंदा के बाद उसमें एक विशेष प्रभाव उत्पन्न करने की अनुमति देता है। तो कुल मिलाकर मेरे अनुसार इसका आंसर आंसर नंबर डी में होना चाहिए। तो इस तरह मेरे द्वारा आपको आज पूरे जो 100 प्रश्न पूछे गए थे आपके सहायक संपरीक्षक में, जो 100 नंबर के प्रश्न, 100 प्रश्न 101 से 200 तक पूछा गया था, सारे प्रश्नों को मैंने बहुत डिटेल में जाकर आपको इन चीज़ों को बताया है। और जिस तरह आज भी लंबे वीडियो के माध्यम से सारी चीज़ों को मैंने बताया है, अगर मैं चाहती तो ये एक घंटे में ही सारे चीज़ें हो जाती। मैं सिर्फ बताती रहती कि 92 का ऑप्शन आएगा सी, 93 में आएगा सी, 94 में आएगा डी, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। लेकिन मैंने पूरे डिटेल में जाकर पूरे प्रश्नों में अगर ये आंसर है तो क्यों है और नहीं है तो क्यों नहीं है, दोनों रीज़न को बताते हुए आपको परीक्षा प्रश्न पत्र को हल करवाया है। ठीक है, तो कभी भी अगर आप आने वाले समय में कोई भी परीक्षा देते हैं, मेरे ही विषय का नहीं बाकी अन्य किसी भी विषय का, तो ऑप्शन को केयरफुली 3 से 4 बार ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि हमेशा कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ऑप्शन में ए में वो कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले ऑप्शन को ही डालता है। मैं बार बार आपको इस चीज़ को समझाती हूँ कि ऑप्शंस को केयरफुली पढ़िएगा और तालमेल बिठा के देखिएगा। अब आप बोलेंगे मैडम वहाँ पर इतना समय नहीं होता कि दिमाग जो है वो इन चीज़ों की ओर दौड़े, लेकिन वो तो करना ही होगा। इसलिए मार्केट में या आपके जो दुनिया जहाँ की जो आपके गूगल होते हैं उसमें अगर आप एमसीक्यू क्वेश्चन की कोई चीज़ सर्च करते हैं तो PDF के थ्रू आपको 200 से 500 से 1000, 1200, 2000 ऐसे प्रश्न PDF के माध्यम से आपको हर एक संस्थाओं के द्वारा या हर एक रूप में पुस्तकों के माध्यम से मार्केट में या आपके जो गूगल में सर्च करने पर आपको वहाँ PDF के माध्यम से मिलते हैं। तो जब तक आप उस पर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप उन चीज़ों को समझ नहीं सकते। इसलिए मेरे पढ़ाए हुए वीडियोज़ के माध्यम से उसे समझने की कोशिश कीजिए, अपने बनाए हुए नोट्स के आधार पर समझकर आप किसी मार्केट से या कहीं से PDF लेकर एमसीक्यू क्वेश्चंस को हल करने की कोशिश ज़रूर कीजिए। ठीक है, तो इस तरह आपका सहायक संपरीक्षक के लिए हमने जो आपकी हिंदी की कक्षा लगाई थी वो भी पूरी हुई, साथ में उसके प्रश्न पत्र को आज मेरे द्वारा आपको हल करवाया गया है। आने वाले समय में 13 फरवरी को जो CGPSC प्री की परीक्षा होना तय माना जा रहा है, तो उम्मीद करती हूँ उस समय भी सारे प्रश्नों को बहुत ध्यान से समझते हुए, ऑप्शंस को ध्यान में रखते हुए उस पर गोला लगाइएगा, यानी कि निशान लगाइएगा, ताकि कोई चीज़ इधर की उधर ना हो जाए, क्योंकि छोटी सी त्रुटि से आपके अंक वहीं पर माइनस मार्किंग में आपको ले जाता है। ठीक है, तो हमेशा की तरह लंबे वीडियो के माध्यम से मैंने सारी चीज़ों को आपको समझाया है। उम्मीद करती हूँ आप सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। तो सभी बच्चों को आगामी परीक्षा के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार, ढेर सारा आशीर्वाद। तो सभी बच्चों को थैंक यू सो मच. और मेरा वही तकिया कलाम कि God bless you to all my बच्चा।